तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मज़ेदार हॉरर एपिसोड में। आज जो हमारे साथ गेस्ट है ना भाई, वो बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूसिव गेस्ट है। हमारे साथ है Deevesh जी और राज जी। ये indian paranormal society के मेंबर्स हैं। Gaurav tiwari जी का, जिनके बारे में हम सब लोग जानते हैं कि वो एक पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर थे, इंडिया के फर्स्ट थे। उनकी डेथ की भी काफ़ी मिस्ट्रीज़ और काफ़ी बातें हम लोग इंटरनेट पे सुनते रहते हैं। राज सर ने उनके साथ काम करा है और उनके जाने के बाद अभी राज सर ही indian paranormal society को हेड कर रहे हैं और इनके पास बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं, वो तो हम सुनेंगे ही इनसे। साथ ही साथ इस एपिसोड में पहली बार हम लोग देखेंगे वो डिवाइसेस जो ये यूज़ करते हैं स्पिरिट से कनेक्ट करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए। Sir welcome and thank you so much for being a part on our show.
Thank you.
और, अ, हम, हमारी ऑडियंस को बहुत पसंद है हॉरर हॉन्टेड एक्सपीरियंसेस जानना, पैरानॉर्मल एक्सपीरियंसेस जानना और वहाँ की दूसरी दुनिया की बातें जानना। तो आज आपसे हम लोग बहुत कुछ अ, जानेंगे। शुरुआत में जानना चाहूँगा राज सर आपसे कि कुछ ऐसा इंसिडेंट आपके साथ ऐसा क्या हुआ जो आप मानने लगे कि हाँ स्पिरिट्स होती है, या जिसने आपको नॉन बिलीवर से बिलीवर बनाया?
अ, मेरा जो बैकग्राउंड है, ब- अ, रहा है बचपन से, मैं, अ, मैं झारखंड का हूँ और वहाँ जहाँ मेरी स्कूलिंग हुई, जो घर था उसके चारों तरफ जंगल, ऐसे भी झारखंड में जंगल बहुत, तो वहाँ तरह तरह की अफवाहें चलती थी कि फला जंगल में एक पेड़ है, वहाँ चुड़ैल है, और ऐसे ऐसे वहाँ पे कुछ जैसे मर्डर्स होते थे तो कुछ बॉडी मिली, लोकल्स ने मानना शुरू कर दिया कि यहाँ पे जो जाता है रात को उसको थप्पड़ पड़ते हैं तो उसके साथ बुरा होता है। At that time I was hardly twelve years. इसको प्रूव करने के लिए कि भूत प्रेत नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, मैं वहाँ रात को अकेला चला जाता था। मुझे कोई सेंस नहीं हुआ, वैसा कुछ पता नहीं लगा। हाँ, Gaurav tiwari जब मुझे मिले हैं 2012 में, उन्होंने जब मुझे आईपीएस में आ, एक जिम्मेदारी दी, उनके साथ मैं हर जगह जाने लगा। मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी थे वो, जहाँ भी बोलते थे मैं जाता था अपना समय निकाल के। ऐसे तो मैं बिजनेसमैन हूँ, लेकिन अंदर से मैं तो भी स्केप्टिक था। मुझे ये लगता था कि मुझे तो आज तक ऐसा कुछ लगा नहीं कि ये चीज़ एग्जिस्ट करती है। लेकिन मेरे साथ पहला इंसिडेंट कुलधरा में हुआ था 2014 में। उसके बारे हर लोग जानते हैं, किस्से कहानियों में हर जगह कुलधरा कुलधरा।
एक शॉर्ट में अगर आप ब्रीफ दे दो कि
कुलधरा, देखिए कुलधरा के बारे कहा जाता है कि आज से 200-250 साल पहले वो पालीमा, अ, पालीवाल ब्राह्मण्स का गांव हुआ करता था और सालिम सिंह बोल कर के एक जल्लाद राजा था। तो उसने वहाँ पे जो गांव के मुखिया थे, उसकी बेटी थी 15-16 साल की, उसकी बुरी नज़र थी उसकी बेटी पे, और वो काफ़ी एजेड भी था, 55 के आसपास। उसने वहाँ फरमान दिया कि, अ, इससे मैं शादी करूँगा। तो ये बात नागवार गुजरी। एक तो वो पालीवाल ब्राह्मण थे ब्राह्मण थे, वो राजपूत थे। दूसरा एज का फैक्टर था। लेकिन उस जालिम ने क्या किया कि कहा जाता है ऐसा कि गांव पर उसने सेना भेज दी और सारे लोग, ये भी कहा जाता है कि उसके आसपास के 84 गांव रातों रात गायब हो गए।
हाँ ये मैं समझना चाह रहा था कि गायब क्यों हुए, क्या हुए?
देखिए, जिस जगह कुलधरा जो गायब, मुझे तो लगता है अगर ये स्टोरी में सच्चाई तो शायद उनको मार दिया गया, मुझे ऐसा लगता है। गायब होने का मतलब मुझे नहीं, आखिर कहाँ गायब होकर जाएंगे। और दूसरी चीज़ है, अभी कुछ थ्योरी आई है कि साइंटिस्ट का कहना है कि बहुत तगड़ा भूकंप आया था, इसीलिए वो गांव बर्बाद हो गया। लेकिन इसका कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड नहीं है कि वहाँ कोई भूकंप आया था। अब ये कहा जा सकता है कि उस वक्त टेक्नोलॉजी नहीं थी, ये भी बात जो है थोड़ी हवा हवाई है। तो ये वाली थ्योरी ज़्यादा सही है। इसके बाद वो जगह हो गया हॉन्टेड, लोग मानने लगे। तो मेरा पहला एक्सपीरियंस वही था। कुलधरा जो भी गए होंगे, आपने देखा होगा एक मंदिर है। अच्छा, मंदिर के साथ में एक छोटा सा कमरा है जहाँ पंडित रहता था। मैंने क्या किया था, मैं तो मज़े में था कि चलो टाइम पास करना है, टीवी पर लोग देख रहे हैं, आराम से जाके बंद कर दिया अंदर से दरवाज़ा मैंने, छोटा सा था जगह, बैठ गया एक जगह में और डीएसएलआर से अपने एट रैंडम फ़ोटो वोटो लगने लेने लगा। और क्या उसको कहते हैं, ताने में, ताने में मैं बोल रहा था, भाई कोई तो दिख जाओ, सुना है यहाँ बहुत भूत है। और के टू मीटर था मेरा, के टू मीटर अपने आप दो फुट आगे चला गया।
के टू मीटर क्या होता है थोड़ा बताइए एक बार।
के टू मीटर की बात आई है तो आप दिखा भी सकते हो कैमरा पे साथ साथ।
तो आप एक तरीके से चैलेंज कर रहे थे बेसिकली, कोई है?
चैलेंज मैं नहीं कर रहा था, मैं ना बदतमीजी कर रहा था।
ओ।
मतलब अंदर से तो मैं ये मानता था यार ये तो कोई, देखिए मैं जाता था गौरव के साथ, बात अलग है, उनके साथ में ये सब नहीं है, जैसे कैमरे पे नहीं, लेकिन मैं अकेला होता था, कैमरा मेरे पास उस नहीं है, मैं अकेले में बदमाशी। भा, भानगढ़ भी जब मैं पहली बार गया था 2013 में, तो गौरव और कुछ टीम के लोग अलग जगह इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे और एक जगह मैं गया कैमरा लेकर के, और मेरा टोन था बोलने का, रानी रत्नावती कहाँ हो, ठीक है, उसी के नाम से फेमस है।
ओ अच्छा।
लेकिन ये हादसा 2014 में हुआ था। फिर मैं मानने लगा, मानने लगा तो मेरा इंटरेस्ट गया, और इंटरेस्ट जाने के आने के बाद मैंने बहुत बड़े बड़े एविडेंसेस indian paranormal society को दिए हैं, जिसमें कि बेसमेंट वाला भी है।
सर पहले इसकी बात खत्म करते हैं, के टू मीटर के साथ क्या हुआ? और ये
ये के टू मीटर ये है, आ, एक तरीके से हम ये मानते हैं कि जो आत्मा होती है एक तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड होती है, इसको ये इंडिकेट करता है। और ये ऐसा नहीं कि कहीं भी जल जाने से वहाँ कोई आत्मा है।
क्योंकि जो ईएमएफ है उसके सोर्सेस मैन मेड भी है, आर्टिफिशियल भी है, रेडियोज़ हैं, वाईफाई हैं, लेकिन ऐसी जगह जहाँ पर वैसा कुछ नहीं है, जैसे कोई जंगल है, वीरान है, और वहाँ पर बड़ा इंटेलिजेंट होता है। हम कहते हैं कि अगर ऐसा कर सकते हैं, क्या यहाँ कोई मौजूद है वो हमसे बात करना चाहता, क्या तीन बार तीन या चार बत्ती जला सकता है? तो हम देखेंगे चौथी बत्ती भी जलेगी।
सर यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं हम क्या लाइव कि आप इस डिवाइस से कुछ पूछो और ये कुछ दिखा बता पाए तो।
Deevesh जी आप ट्राई करो।
इसको कहीं प्लेस ही करना होता है या फिर एक
नहीं ऐसे नहीं, ये ऐसे काम करें, एक्सेस गड़बड़ा जाएगा, ये ऐसे रहना चाहिए।
तो इसको टेबल पे रख देते हैं। या तो हाँ।
टेबल पर रख देते हैं ना इसको वो
तो मेरा नाम Deevesh है और मैं चाहता हूँ यहाँ पर अगर कोई भी ऐसी एनर्जी मौजूद हो जो हमसे मुलाकात या वार्तालाप करना चाह रही हो या अपनी इंडिकेशन देना चाह रही हो तो इसमें पांच लाइटें हैं, उनमें से आप अपनी मौजूदगी का एक एहसास करवाने के लिए तीन लाइट तक अगर आप जला सकें, अगर कोई है यहाँ तो।
क्या कोई है यहाँ जो तीसरी बत्ती जला सकता है?
दो जल रही है।
तीसरी बिल्कुल येलो वाली है।
कोई है यहाँ पर तो हमसे अगर बात करना चाहें। नहीं, ऐसा कोई इंडिकेशन
कोई नहीं है।
कोई नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं।
आए अभी आया अभी आया।
भाई दिल की धड़कन यहाँ तक हो गई थी।
अबे एकदम से चली थी अभी।
इसको इसको रिवाइंड करके देखिएगा आप। मैंने कहा था जो मैं बात कर रहा था इसको आराम से देखिए। हम जो इन्वेस्टिगेशन करते हैं ना, कुछ सेकंड के लिए करते हैं ना, उस पर हम तीन तीन घंटे लगा देते हैं उसको समझने के लिए।
देखिए अभी आपने कैमरे में रिफ्लेक्ट हुआ होगा, उसमें लाइट जल रही है।
अभी ब्लिंक हो रहा है। ये अभी ऐसे ही हो रहा है मतलब अभी?
वो कुछ और भी हो सकता है।
अच्छा।
ठीक है।
तो ये फिर उस टाइम ये आ, मीटर एकदम से ड्रैग हो गया आगे को आप ये कह रहे हैं?
हाँ, और मैंने वायरलेस पे मैसेज दिया फिर, और गौरव भाई थे टीम के साथ, जिसमें टीवी की कैमरा टीम जो थी, सारे लाइट्स वगैरह वाले सब वही थे, और मैं मज़े मज़े में अकेले में चला गया था वहाँ। सब सारे लोग दौड़ करके आए वहाँ से। उसके बाद जब हम वहाँ से, मतलब टीवी वालों की आदत होती है कि हाँ मुझे देखना है, दोबारा ऐसा हो सकता है क्या, ये नहीं हुआ कुछ। और उसके बाद जहाँ पे हमने उस टाइम वहाँ पे सीसीटीवी भी लगाया था, पहली बार किसी ने कुलधरा में अगर सीसीटीवी सर्वेलेंस लगाया था, वो हमने लगाया था, ठीक है। तो जो सीसीटीवी पे सेंट्रली मॉनिटर कर रहा था, उसने मैसेज दिया कि राज भाई एक कैमरा नंबर थ्री में आया है कि कोई कूद करके कहीं कूदा है कोई किसी जगह से, और बोला मैंने धम की आवाज़ भी सुनी है। फिर हम दौड़ करके वहाँ गए, वो करीब सौ मीटर था वो जगह। और उसके बाद जो रिपोर्टर थे वो पूछने लगे कि भाई चलो रिवाइंड करके दिखाओ, ये तो बहुत बड़ा दावा है, ये है वो है, क्योंकि सेंट्रल सर्वेलेंस पे वो देख रहे थे। और वो जो देख रहे थे वो भी मैं बता दूं कि वो इंजीनियर ही थे, वो इंजीनियरिंग कर चुके थे और वो जॉब कर रहे थे।
जैसे मुझे वो फुटेज मिल नहीं रही थी और ऐसा नहीं है मैं सीसीटीवी से खेल रहा हूँ 2007 से, बहुत लंबा मतलब एक्सपीरियंस था मुझे इन चीज़ों का, इलेक्ट्रॉनिक का काम ही करता हूँ मैं। मैंने सोचा इसको रिबूट कर देते हैं, रिबूट कर दिया, रिबूट करते ही हार्ड डिस्क क्रैश दिखा रहा है, नो हार्ड डिस्क फाउंड।
अच्छा।
और जो टाइम स्टैम्प जहाँ था सीसीटीवी पे, वहाँ पे वो इस तरीके से एक तरीके से क्या फ्लैश कर रहा है 1969 2000, 1969 2000। तो हमारे साथ एक धर्म गुरु भी गए थे, उन्होंने बोला बेटा राज कोई अपनी उम्र बताना चाह रहा है 1969 से 2000, और वो काफ़ी नामी धर्म गुरु हैं। मैं उन, उनकी मैंने इजाज़त उनसे नहीं ली कि मैं उनका नाम लूँ। वो भी गए थे हमारे साथ।
और सर जब उस टाइम आप कह रहे थे कि जब ये आगे थोड़ा बढ़ गया था जो ये के टू मीटर है, कुछ और भी होता इसके अलावा या सिर्फ यही एक्टिविटी हुई थी?
जोर से आगे बढ़ा था और पूरी पाँच की पाँच लाइट जली थी। मतलब वहाँ कोई था जो जिसने मुझे बता दिया था, ठीक है मजाक तो उड़ा, देख कि हाँ होता है, हाँ ये होता है।
हाँ, अपनी मौजूदगी का एहसास उसने करवाया।
उसके बाद से मैं स्लोली फिर तो रिस्पेक्टफुल भी हो गया। और देखिए जो टीनेज का जो बचपना होता है और बदतमीज़ी होती है, तो झारखंड में मैंने बहुत किया है जंगल में। टेंथ एलेवेंथ में होता था, कोई बोलता था वहाँ भूत है, दो दो लोग मरे थे यहाँ पे और देखा गया है, उनकी आकृति देखी गई है। रात को लोग रास्ता अवॉइड करते थे। मैं वहाँ रात को जा कर के बोलता था हाँ भाई कोई है, है तो अपने आप को दिखा के। तो देखिए ये बेवकूफ़ी करता था, वो उम्र भी ऐसी थी वो।
तो Deevesh भाई मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस क्या था जिसमें आपने सो मान लिया कि भाई ये एंटिटीज़ होती हैं और ये सब सच है।
तो बेसिकली मैं पहले तीन साल मैंने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ वर्क किया है, तो वहाँ पर एकदम सुनसान, हम नाइट ड्राइव पे कई बार जाते थे पेट्रोलिंग पे, तो बहुत सुनसान जगह होती थी। एक सरिस्का टाइगर रिजर्व है, आपने सुना होगा, नेशनल पार्क है, वहाँ पर भी हमारे साथ एक एक्टिविटी हुई थी कि एक दूर जंगल में एक मतलब रोशनी जल रही है और हम खूब कोशिश कर ली वहाँ जाने की, हम वहाँ पहुँच भी गए, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं दिखा हमको। तो ये एक एक्सपीरियंस था। फिर मेरा एक क्यूरियोसिटी बढ़ी कि मैं इस चीज़ में और इन्वॉल्वमेंट लूँ। फिर मैंने indian paranormal society के अंदर इन्वॉल्वमेंट लिया।
मतलब वहाँ पे रोशनी थी नहीं जब आप पहुँचे?
नहीं नहीं, कुछ भी नहीं था वहाँ पर, जबकि वो दूर से बहुत तेज चमक रही थी,
कुछ आग जल रही है टाइप?
आग जल रही है टाइप ना। एक एक फिर दूसरा एक्सपीरियंस मेरे को हुआ कि वहाँ पर अरावली रेंज बहुत बड़ी है, एशिया की सबसे लार्जेस्ट रेंज है जो अरावली रेंज हमारे राजस्थान से निकलती है। तो वहाँ पर एक पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर से आप देखोगे, एक तो हम एक आग का गोला फेंकेंगे, तो उसी टाइप से गाँव में क्या होता है कि पहले लोग उसको बोलते हैं, एक मोठ बोलते हैं उसको ना, वो मूंग दाल से जो ये तांत्रिक होते हैं वो उड़ाते हैं। तो एक मटकी में वो मूंग दाल से एक मोठ, मतलब वो घूमती घूमती मटकी उड़ती हुई जा रही। अब इसको कौन देखेगा, तो मैंने दस जनों को साथ में ये चीज़ दिखाई है लाइव। कुछ आए थे मेरे साथ, फॉरेनर्स भी थे, कुछ मेरे गेस्ट थे जो दिल्ली से आए हुए थे राजस्थान। तो उस समय हम घूमने गए थे, शाम को वापस आ रहे थे, तो एक पहाड़ के ऊपर से वो उड़ती हुई जा रही थी प्रॉपर कि आग का गोला उड़ता उड़ता ऐसे जा रहा है। अब वहाँ जो लोकल लोग जो थे वहाँ पर, तो उनकी एकदम से, क्योंकि वो इन सब चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट उनका रहता है, तो अरे भाई साहब भाई साहब आ जाओ, अंदर आ जाओ, गिर जाएगी आपके ऊपर, ख़त्म हो जाओगे, तो ऐसा उनका बोलना रहता है।
अच्छा।
तो ऐसे एक्सपीरियंस मेरे को कई बार हुआ। और उसके बाद फिर मैं राज सर के साथ हमने संजय वन में एक इसका एक स्पिरिट के साथ पूरा लाइव एनकाउंटर हुआ था पूरा, जो हमने देखा था वो स्पिरिट के बारे में कि प्रॉपर मेरे को एक जो उसमें बीच में ट्रैक्स हैं, उस ट्रैक्स में एक अ, मतलब पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे प्रॉपर तीस सेकंड का जो स्लॉट था वो मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया है, जिसको सोच के मेरे आज भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उस तीस सेकंड में
सर पहले बताइए ये कौन सा एरिया है? दिल्ली में ही है?
ये दिल्ली में ही संजय वन है, जहाँ पर मोस्टली आप देखते होंगे बहुत सारे मर्डर्स और ये सब चीज़ होती रहती है।
बहुत बड़ा वो पार्क है, कुतुब मीनार से सटा हुआ है और क्राइम भी बहुत हुए वहाँ पे। और वहाँ जंगल, ये सांप, कोबरा, करेत, हर तरह के सांप भी।
वहाँ बोर्ड है वहाँ पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का भी, और भी अब किसी की एंट्री नहीं होती नाइट में, वो हम परमिशन लेके और वहाँ पर गए थे।
और ये कौन से साल की बात है जब आप गए थे?
ये है 2019 की।
क्या हुआ था एक बार डिटेल में बताओ।
तो इसमें हम वहाँ पर एक वीडियो शूट करने गए थे इसका। पूरा, पूरी टीम थी साइकोलॉजी की, हमारे साथ स्टूडेंट्स थी, सर भी थे। हम चेक कर रहे थे कि यहाँ पर कोई है, यहाँ पर कोई है। तो ये सब बैठ के और स्पिरिट से बात कर रहे थे के टू मीटर और दूसरे गैजेट्स के थ्रू, जो अभी और दिखाएंगे आपको। और मैं उस समय फ़ोन की टॉर्च भी मैंने ऑन कर रखी थी। एकदम से मेरी, जैसे ये यहाँ बैठे हैं, ये ट्रैक इधर जा रहा है लेफ्ट टू राइट, तो मैंने देखा तो प्रॉपर एक स्पिरिट जो <laughs> मेरे को सोच के अभी कि एक रोंगटे खड़े करने वाला वो मेरे साथ अभी भी हो जाता है।
हम्म।
पूरे ह्यूमन शेप थी और प्रॉपर ऐसे देखती हुई और जा रही है वो पूरा वाइट उसके अंदर, जैसे धुएं का एक गुब्बार बना हो और उसमें एक सुंदर सी एक फीमेल हो उसके अंदर, तो वो उस टाइप से जा रही थी, गर्ल जा रही, वुमेन टाइप का जा रहा था।
ह्यूमन शेप थी।
अब मैंने सर को बताया, मैं सर जल्दी चलो आप, अब भी मैंने देखा है और उस पॉइंट पे उस पेड़ से और इस पत्थर के पास आई है वो। हम सब वहाँ पर पहुँचे हैं बाकायदा, इसलिए हम साइकोलॉजी की स्टूडेंट्स को भी इसलिए उनको प्रैक्टिकल करना था कुछ, वो अपना प्रोजेक्ट कर रहे थे, तो हम साथ में गए सब। अब मैंने वहाँ बात करना शुरू किया उनसे इसी मीटर और आ, हमारा इको बॉक्स
निकाल लो जो है, जिसकी बात हो रही है वो।
एक हमारा सेंसर जो
इको बॉक्स बोलते हैं इसको।
और सर ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में कौन सा कोर्स है जिसमें ये प्रोजेक्ट किया जाता है कि जाके?
वो उनका साइकोलॉजी के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका मतलब खुद का उनका कुछ होगा वो।
नहीं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में I was invited as a speaker, department of psychology, क्योंकि off track they want to create awareness कुछ लोग about these things, but they can't say ghost exist, that will be against their curriculum.
तो सर कौन सा बॉक्स है इनमें से,
एक तो ये मोशन सेंसर लाइट है ये।
एक बार आप कैमरा में दिखा देंगे?
इस पे एक पीआईआर सेंसर है, पैसिव इंफ्रारेड सेंसर बोलते हैं इस पे। इस तरह की कोई अगर इससे मूवमेंट होती है इसके सामने से तो ये लाइट जल जाती है, और हम भी करेंगे तो जल जाएगी।
चाहे हम भी मूव करें।
और पैसिव इंफ्रारेड, इंफ्रारेड जैसे हम ये मानते हैं कि ये चीज़ें मैनिफेस्ट करती है, मतलब प्रकट होती है, तो इंफ्रारेड बैंड में होती है, और इंफ्रारेड बैंड को इंसान नहीं देख सकता, ये आईआर को सेंस करता है। जैसे कुत्ते, कुत्ते के बारे में माना जाता है कि कुत्ता इंफ्रारेड बैंड को सेंस कर लेता है। कई बार आपने देखा होगा कि कुत्ता दीवार की तरफ देख के भौंके जा रहा है, ठीक है, वहाँ कुछ नहीं है, तो ये वो करता है। और जो जैसे बताया सर ने अभी कि इन्होंने एक शेप देखा था, डिसएम्बॉडीड फिगर हम बोलते हैं, ये किसी भी तरह का शेप ले सकती है, छोटा भी हो सकता है, अंडाकार भी हो सकता है। और आपको बताऊं कि जैसे जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, जैसे मसूरी वगैरह है, या फॉग, जब जब दिल्ली में भी जब फॉग होगा तब फॉग से इनको मैनिफेस्ट करने में आसानी होती है। फॉग को ये वो शेप भी दे सकते हैं अपनी तरह का। ये तो देखो मैंने देखा हुआ है इसलिए बोल रहा हूँ।
और सर ये कितनी दूर तक सेंस कर सकता है ये?
ये अराउंड थर्टी मीटर्स। एक्चुअली क्या है ना, ये जो सेंसर होते हैं इसकी अलग अलग रेंज होती है, हमारे लिए इतना इनफ है। डिफेंस भी यूज़ करती है तो डिफेंस के पास सेंसर 200 मीटर के होते हैं, दुश्मन जो तो हाँ, और उनका बड़ा एडवांस होता है, वो दिखता भी नहीं है वो, तो वो अलग चीज़ होती है।
हाँ करेक्ट।
ये भी एम एफ मीटर है, ये ट्राई फील्ड है। आ, मैंने तो देखा नहीं इंडिया में कभी किसी को यूज़ करते हुए। ये ये ट्राई फील्ड है, ये एक्यूरेट रीडिंग देता है। ये जैसा के टू है, है थीम वही,
ये भी लाइट चलाता है,
नहीं लाइट नहीं जलता है। ये हमें बताएगा कि कितना मिली गॉस, अभी जैसे गॉस में रखता हूँ, कितना मिली गॉस है इस रूम में, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो। अब मैं इसके सामने लाता हूँ कॉर्डलेस, तो ज़ीरो पॉइंट वन आ गया था ये। तो एक ये भी एम एफ दे रहा है, आर्टिफिशियल एम एफ दे रहा है कि ये
मतलब कहीं से भी एनर्जी सेंस करता है ये, या क्या कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चल रहा है?
E M F, E M F करता है, ज़रूरी नहीं है कि वो एनर्जी हो। हम इसीलिए एक इक्विपमेंट नहीं यूज़ करते हैं, मल्टीपल इक्विपमेंट यूज़ करते हैं और कई बार एनालिसिस तब कहते हैं कि कोई जगह में क्या है।
मतलब आप इसे कैमरा के पास ले जाएंगे तो ये वहाँ पे भी बढ़ जाएगा थोड़ा सा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन हो जाएगा, ज़ीरो टू हो जाएगा, या माइक के पास बढ़ जाएगा, कोई डिवाइस के पास बढ़ जाएगा।
हाँ बढ़ जाएगा, कोई भी, हाँ कोई भी फ़ोन के पास भी बढ़ जाएगा।
बट अगर ये खाली जंगल में रखा है वहाँ भी ये बढ़ रहा है तो मतलब कुछ
ये ये बड़ा ही यूनिक ट्राईफील्ड मीटर है और फिलहाल आप शायद हो सकता है ना माने, दुनिया में सिर्फ मेरे पास है ये।
दुनिया में।
दुनिया में तमाम यूट्यूब के फॉरेन वीडियोस भी देख लीजिए, इंडिया,
सर ये एक बार कैमरा में दिखा दीजिए।
आपको ये मिला कहाँ से, कहाँ से?
ये Gaurav tiwari का है। और मैं इसको Gaurav tiwari जी का जो भी सामान है वो मैं यूज़ कम करता हूँ ताकि डिस्ट्रॉय ना हो, वो पड़ा रहेगा मेरे पास। अब देखिए सोच तो है मेरी कि एक छोटा म्यूज़ियम बना के वो सब सामान रखूँगा वहाँ।
सर ये कैसे इंडिकेट करता है कि कोई स्पिरिट है आसपास?
आ, इसमें देखिए क्या है ना कि ए बी सी डी ये ये भी जैसे किस डायरेक्शन से ई एम एफ आ रहा है और ये ज़्यादातर हम यूज़ करते हैं अपने कैलकुलेशंस के लिए। आप ये मानकर चलो कि कोई बिगिनर है पैरानॉर्मल वाला, उसके लिए ये कुछ काम का उतना नहीं है। अला उसके अलावा और भी बहुत सारे काम में आ जाता है ये वायरलेस वगैरह के कैलकुलेशन के लिए।
बट सिंस आप कह रहे हैं ये है ही आपके पास पूरी दुनिया में तो कोई बिगनर तो
ट्राई फील्ड आता है, एनालॉग आता है, ये वाला नहीं है, ये बनाया हुआ है।
सर बहुत सारी वीरान जगहों में जैसे जंगल है या कुछ है या जंग मतलब कहीं पे मान लो हमारी फोर्सेस ने कोई डिवाइसेस रखे हुए हैं या कुछ ऐसा है तो वहाँ भी ये रेडिएट करेंगे कि यहाँ कुछ है?
देखिए आप सिर्फ डिवाइस को अगर वहाँ रख दीजिएगा तो चांसेस तो बहुत कम है कि वो वहाँ कोई अपना मतलब मौजूदगी दिखाए। सेम लाइक कैमरा कैमरा को आपने छोड़ दिया तो आप रिकॉर्ड पे ही आप आप ज़्यादा उसमें कुछ कर नहीं सकते अनटिल एंड अनलेस आपके पास सब कुछ वायरलेस हो उसका कंट्रोल। एक चीज़ पॉसिबिलिटी है कि कई बार देखा गया है कि इस तरह की जो शक्तियाँ होती हैं ये इतनी डिस्ट्रेस में होती हैं कि ये किसी ना किसी से बात करना चाहती है कि मेरे साथ हुआ क्या था। तो ये एक तरीके का एक तरीके से ये जिससे लोग डर जाते हैं, संदेश देती है। किसी को कुछ सुनाई दिया, बहुत हो जाएगा तो घर पे कोई सामान हिल जाएगा अपने आप। डराने के मकसद से नहीं करती है ज़्यादातर।
कम्युनिकेट करने।
अगर आप इनसे कम्युनिकेट करते हैं तो ये वैसे आपको हार्म भी पहुंचाती हैं फिजिकली?
फ्लाइट क्रैशेस के चांसेस बहुत कम होते हैं, उसी तरीके से हार्म तो करती है, चांसेस बहुत कम होते हैं।
Sir coming back to your story जो आप किस्सा बता रहे थे जब आपने कम्युनिकेशन स्टार्ट करा तो क्या हुआ फिर?
तो वो स्पिरिट एक पोजीशन पे दूसरी पोजीशन पे आके गायब हो गई थी। इन सबको मैं उस प्लेस के ऊपर लेके गया और वहाँ पर हमने बात करना शुरू किया। उसमें पहले मैंने स्टार्ट किया, उनसे क्वेश्चन हमने पुटअप किए कुछ कि आप मेल हैं या फीमेल, अगर मेल हैं तो इतनी लाइट जलाएं, फीमेल हैं तो इतनी लाइट जलाएं, इस तरह से हमने उनसे क्वेश्चन पूछे। तो एक फीमेल थी, अ, उसका मर्डर हुआ या न- या नेचुरल डेथ थी, तो उसका मर्डर हुआ था।
अच्छा।
मर्डर कैसे हुआ था इसका भी हमने पूछा कि आपको काटा गया था, आपको मतलब लटकाया गया था, अगर लटकाया गया था तो इतनी लाइट जलाएं, या आपको काटा गया था इतनी लाइट जलाएं। तो उसको वहाँ पर फांसी से मतलब पहले मारा गला घोट के, उसके बाद फिर उसको लटका दिया था वहाँ पर। तो ऐसे बहुत सारे हमको एक्सपीरियंस मिले। उसके बाद एक एक्सपीरियंस मिला जब राज जी भी थे।
सर सॉरी मैं आपको कट कर रहा हूँ बट जैसे हमने बहुत सारे यारों दोस्तों में सुना है ऊर्जा बोर्ड करते हैं तो कई बार ये लोग जाने से मना कर देते हैं तो आपने वो कॉन्वर्सेशन एंड कैसे करी या और कैसे करनी चाहिए?
हाँ। हाँ। हाँ, अब अब इसमें एक सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि हम उनको कुछ दे नहीं सकते ना, हम उनको ये नहीं बोल सकते कि हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं। एक बार मैंने गलती की थी तो सर ने उस समय मेरा बहुत सपोर्ट किया और मेरी काफ़ी टाइम तक तबीयत भी बहुत डाउन रही थी। अ, वो एक्टिविटी मेरे साथ मेरे गांव में हुई थी, हमारे एक पुराने मंदिर पे। अ, तो मैंने ऐसे ही कुछ वहाँ पर गलती कर दी थी। मेरा एक सप्ताह मैं जानता हूँ मैंने
आपने स्पिरिट को बोल दिया था कि मैं आपकी क्या मदद कर
क्या मदद कर सकता हूँ, तो वो जाने से मतलब वो जा ही नहीं रही थी बहुत देर तक। मैंने आधे घंटे बात की उनसे, आधे घंटे तक लाइट जल रही है और आधे घंटे बाद उसमें एक भी लाइट नहीं जल रही
कि अब तो आप ही करोगे मेरी मदद।
हम्म।
गैजेट में। खूब मैंने ट्राई कर ली, फिर हमने पूजा पाठ की वहाँ पर, सब कुछ किया, फिर मैं शांत हुआ, फिर उस पार्ट से मैं दूर हो गया कुछ टाइम के लिए। तो एक इंसिडेंट हुआ हमारे साथ हुमायूं टोम पे, वहाँ पूरी टीम जब हम साथ थे, जब बात कर रहे थे सब लोग, तो सबने ट्राई किया, वो नहीं आ रही थी। तो उस समय राज सर ने बोला कि आप सब लोग दूर हटो, एक बार Deevesh बात करेगा और ये अब एक बार सर बताएंगे। तो सर ने बोला
ऐसा क्यों? ऐसा देखिए होता क्या है कि हर इंसान की वाइब्रेशनल एनर्जी, इसको कुछ कुछ लोग वाइब्स भी बोलते हैं, वाइब्स भी नाम दिया हुआ है, वो अलग होती है। लाइक हमारा थंब इम्प्रेशन अलग होता है पूरी दुनिया में किसी का मैच हो सकता है वहाँ कोई ऐसी एंटिटी एंटिटी हो जिनसे इनका जो सोच विचार एक तरीके से वाइब्रेशनल एकदम बिल्कुल मेल खा रहा हो। ये मैंने अपने बहुत इन्वेस्टिगेशन में देखा है। टीवीज़ के लिए तो मैंने बहुत किया है, तो हमारे साथ जैसे फीमेल इन्वेस्टिगेटर भी होती, हम सब ने ट्राई कर लिया, मैंने तैयार ट्राई कर लिया, गौरव ने कर लिया, सबने, कुछ नहीं हो रहा है। फिर उसके बाद मैंने बोला कि एक काम करते हैं, हमारे साथ फीमेल इन्वेस्टिगेटर, उनका नाम लेके कि इनको एक बार बोलते हैं करना, हम थोड़ा साइड हट जाते हैं, और बड़ा अच्छा कम्युनिकेशन हो रहा है।
तो जैसे
ये ज़रूरी नहीं है, हो सकता है कि आप अगर मेरे साथ कभी चलिए, हो सकता है मेरे से उतना इंटरेस्टेड ना हो बात करने में, आप में इंटरेस्ट हो सकता है होगा, वो आपकी तरह ही होंगे, जैसे आपके विचारधारा, जैसा आपका रहन रहन सहन।
तो वो इतनी जल्दी सेंस कर लेते हैं कौन मेरे जैसा कौन।
सर वो पाँच मिनट में सब डिकोड कर लेते हैं, आपका पास्ट भी डिकोड कर लेंगे वो।
तो कभी कभी ऐसा हुआ है कि आपने वेरीफाई करा हो कि इन्हें पता है कि नहीं, अपने बारे में कुछ पूछा हो?
मैंने सुशांत सिंह राजपूत के बारे में पूछा था, उसकी वीडियो है।
सर उस टाइम पे काफ़ी वीडियोस बनी थी पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स।
नहीं, शुरुआत मैंने की थी। एक इसमें टेक्निकल देखिए, एक होता है ड्रामा करना, और मैं टेक्निकली बात बता रहा हूँ। डेथ हुई थी फोर्टीन को उनकी। अचानक मैंने अपने एफ बी प्रोफाइल पे देखा कि 200, 300, 500 फ्रेंड रिक्वेस्ट है। कह रहे सर आप ही होप हो, आप ही होप हो आप, क्योंकि गौरव वाली वीडियो लोगों ने देखी थी। ठीक है, गौरव तो हमारा दोस्त था, घर पे आना जीना, आना जाना, खाना पीना सब साथ था बिल्कुल। मैंने सोचा करूँ ना करूँ, करूँ ना करूँ, यार बहुत बड़ी पर्सनालिटी, कहीं फजीहत ना हो जाए।
मैंने डिसाइड किया कि ठीक है करता हूँ। और मैंने लोगों को बोला कि उनकी तेरहवीं हो जाने दो, चौदहवें दिन ये वीडियो मैं अपलोड करूँगा या उसी दिन मैं कम्युनिकेशन करूँगा। कम्युनिकेशन मैंने किया, वीडियो डाला, बीस मिनट की वीडियो है, दो दिन में शायद चली गई थी, थ्री मिलियन व्यू चली गई थी वो। उसमें जो जो चीज़ पूछा है और जो तथ्य है जो उस पर सब देखिए लिखा हुआ है। मैं पीछे जा कर के तो चेंज नहीं कर सकता अब यूट्यूब पे।
आपने डायरेक्ट उनकी स्पिरिट से बात करी थी या किसी और स्पिरिट से उनके बारे में?
नहीं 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 ये लोगों ने समझ लिया कि इसने सुशांत सिंह राजपूत से, मैंने चैनलिंग मेथड उस पर लिखा हुआ है कि चैनलिंग चैनलिंग मेथड जैसे लोग बोलते हैं ना अपने ऊपर बुला लिया, मैंने बुलाया भी नहीं था। In fact I believe Gaurav was helping me.
अच्छा।
Gaurav मुझे एक तरीके से हेल्प कर रहे थे और जो जो उस पर फैक्ट्स आए हैं एक महीने के बाद उन्हीं पाँच लोगों का नाम के नाम पे एफ I R हुआ है पटना में। और जो जो मैं बोलता गया उसके उसके बाद और भी वीडियो बनी है कि क्या सुशांत के साथ जासूसी हो रही थी। टीवी न्यूज़ चैनल्स ने इसको दिखाना शुरू किया कि हाँ उसके साथ जासूसी हो रही थी। नाम भी मैंने किसी एक्ट्रेस का नहीं लिया है, मेरे डिवाइस से खुद उसका नाम आया है आर राम से।
तो सर आप कम्युनिकेट किससे कर रहे थे फिर अगर आप
गौरव खास के जो मेरा घर है, हाँ, क्योंकि वो होता क्या है ना कि जिसका जो भी फेवरेट या कोई जगह मोस्ट विजिटेड या प्यारा हो, वो वहाँ ऑफन विजिट करता रहता है। चलिए कोई दूसरा तीसरा आदमी बोल देगा हाँ हॉन्टेड है, हम लोग इसे कहते हैं विजिट। और एक चीज़ ये है कि ये बात मैं बता रहा हूँ आपको 2020 की, फिर मुझे 2021 वाला कोविड शायद सबको याद होगा जब बहुत बुरा हुआ था, मेरे घर में भी डेथ हुई थी। और उसी दौरान मुझे एक बहुत बड़े मतलब स्पिरिचुअल आदमी हैं, वाराणसी वगैरह में काफ़ी किया हुआ है सिद्धियाँ, उन्होंने बोला कि बेटा तुम काम तो बढ़िया कर रहे हो, बट एक चीज़ मैं बोलूँगा कि तुम एक ट्राई करो, तुम गौरव से किसी तरह का कोई कम्युनिकेशन मत करो कुछ दिन, छः महीने, सात सात महीने, एक साल। मैंने कहा हाँ मैं समझ रहा हूँ आप क्यों बोल रहे हैं, ताकि उसको एक आस रहती है कि हाँ कोई है, कोई ना कोई है, आएगा and he will talk to me. अगर मैं ऐसा करता हूँ या कन्विंस करने की कोशिश करता हूँ कि अब ये आपकी जगह नहीं है, आप मूव ऑन कर जाइए। मुझे मालूम है मेरे दोस्त थे, हैं, हम मैं मानता हूँ रहेंगे, तो इतनी सेल्फिशनेस भी ठीक नहीं है कि एक वीडियो हर बार कुछ करूँ ऐसा। लोगों ने कई बड़े नाम जैसे सिद्धू मूसेवाला के टाइम भी बोला था सर करो, मैंने कहा उनका तो क्लियर है कि मर्डर हुआ है, क्यों करूँ। अब बहुत सारे लोग मिसकंसेप्शन में है कि मैंने सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा से बात कर ली या I am capable of talking with that Sidhu Moose वाला आत्मा, या एक बिग बॉस के कोई स्टार थे उनका, उनके लिए भी बहुत आया।
सिद्धार्थ शुक्ला जी।
हाँ हाँ सिद्धार्थ, मैंने मना कर दिया, मैंने कहा कि I don't want to do all those thing. अब देखिए अगर अब मुझे कभी मौका मिला ये करने का, तो काफ़ी टाइम से मैंने छोड़ दिया है गौरव से। अगर ऐसा कुछ हुआ तब तो फिर क्योंकि गौरव मुझे एक बात कहते थे कि राज भाई कोई मूव ऑन तभी करेगा जब वो चाहेगा, आप कुछ भी कर लो।
सर आपने वो बत, वो नहीं बताया कि एक जब स्पिरिट से बात करते हैं तो क्लोजर कैसे देते हैं उसमें?
हाँ क्लोजर का उसमें क्या है कि हमको जैसे उनसे बात करने की हमने परमिशन ली थी क्या कोई है यहाँ पर उसी हिसाब से हमको उसका क्लोजर लेना पड़ता है कि अब हमसे अगर कोई गलती हुई है तो हमको आप माफ़ कीजिए और हमसे जो बनता था हमने अब किया है अब हम इस आ, मतलब जो बातचीत है उसको हम ख़त्म करना चाहते हैं। तो ये एक सिंपल सा और एक मतलब एक मानवता वाला जो कन्वर्सेशन होता है वो उससे बात करके जैसे हम नॉर्मली अब
तो आप कहते हो हम क्लोज करना चाहते हैं क्या आप भी इसके लिए यस बोलना चाहते हो इतनी लाइट जला दो तो फिर ऐसा कुछ होता है?
नहीं ऐसा अब हम बोल सकते हैं वो अपनी मर्ज़ी पे हम क्या बोल रहे हैं उसके उस समय जब जिस समय हम कर रहे होते
और अगर उसे बोलना होता है नहीं मुझे और बात करनी है तो वो लाइट जलाती।
वो आपको कोई कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं करेगी इसका मतलब आपका मामला वहाँ पर उस समय खराब हो गया है।
गड़बड़ है। अच्छा।
फिर उसका दूसरे तरीके होते उसके लाइक उससे फिर वापस कन्वर्सेशन करनी पड़ती है उसके अंदर कि अब क्यों नहीं जान देना चाहते क्या कारण है आपका?
उसके क्या तरीके होते हैं?
उनका मन लगाना होता है उनसे और कन्वर्सेशन करो बातें आगे बढ़ाओ।
मतलब जितना हो सके उनसे थोड़ा सा बात करके और उसको ख़त्म करना।
एक बार कम्युनिकेशन बन गई ना, चार घंटा पाँच घंटा तो कुछ नहीं है।
अच्छा।
हम गौरव की डेथ की बात उस साल की बात बता रहा हूँ। हम लोग चार पाँच दोस्त होते थे और इतना कॉमन हो गया था, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, कोई कोल्ड ड्रिंक लेकर आ रहा है, पता है उसको कि हाँ यहाँ पे ये एक टेक्निकली आप कहिए कि वे I am talking to a dead technically, लेकिन इतना सब इज इजी सुबह पाँच पाँच बजे तक, और तब वो जो कम्युनिकेशन होती थी, क्योंकि एक एक ये समझ लो कि इट्स जस्ट लाइक किसी की जो कॉन्शियसनेस होती है ना, चेतना, इंसान जो बना ही है तीन चीज़, चेतना, आपका माइंड, ब्रेन और बॉडी। बॉडी ख़त्म हो जाती है, ब्रेन ख़त्म हो जाता है डेथ के बाद, चेतना कभी नहीं मरती। तो जब ये शुरुआती स्टेज में बहुत पावरफुल होती है, it's same like LED bulb जब आप लाते हो तो उसकी एक अलग तरह की, और धीरे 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 डिमांड। ये तो देखिए लॉ है, इसको यूनिवर्सल लॉ कहते हैं। सूरज में भी ब्राइटनेस, चाँद की भी शायद आपको भी स्टडी हुई रिसेंट कि चाँद की जो ब्राइटनेस की स्टडी जो थी इंटेंसिटी वो कम हो गई है और आगे भी जाके धीरे धीरे कम होगी। तो इसी तरीके से पावर जो है जैसे जैसे टाइम बीतता है, इसकी आप कह लो कि इसकी पावर कम होती जाती है।
अच्छा राज सर आप इतनी जगह आपने विजिट करी है हॉन्टेड प्लेसेस तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कोई ऐसी और कोई हॉरर इंसिडेंस हो आपके साथ या कोई मोस्ट हॉन्टेड जगह आप खुद से किसको क्लेम करोगे कि एक होता है कि एक प्रोफेशनल से उसी फ़ील्ड के बंदे से क्लेम हुआ है कि मेरी तरफ़ से ये मैं इसको कहूँगा।
2021 में हुआ था ये, इससे पहले कोई और था मेरे साथ इंसिडेंट, लेकिन जो 2021 में हुआ था उससे मैं हिल गया था। दिसंबर की की बात है ये। और हमारे उस टाइम एक राम अशोक करके हैं, और मतलब मेरे चैनल पे भी कई बार आ चुके हैं, आ चुके आए हैं वो। और उन्होंने मुझे बोला कि हम आपको निगमबोध घाट पे एक जगह ले जाना चाहेंगे। तो मैंने बोला हाँ जी। तो एक वीडियो मैंने उनके साथ 2000 जून 21 में की थी, वहाँ पे तो बहुत कुछ हुआ था।
अच्छा।
मतलब अब मुझे पता था कि यहाँ निगमबोध, ये दिल्ली का सबसे बड़ा सबसे बड़ा घाट है ये।
कहाँ पे है सर ये घाट? अच्छा अच्छा।
तो उसमें क्या था कि ए, मेरी आवाज़ तो आई है, लेकिन जब फुटेज डाउनलोड में कर रहा था और उसके बाद जब मैंने वीडियो प्रोसेस किया तो देखा मैं एक जगह स्टिल खड़ा हूँ, मैं फ्रीज हो गया हूँ, बट आवाज़ चल रही है पूरी।
अच्छा।
अच्छा।
ये सारी चीज़ें बहुत कॉमन हुई है, बहुत हुई है मेरे साथ। अब देखिए अभी क्या है कि इसको दिखा नहीं सकते हम, वैसा कुछ लाए नहीं है, स्क्रीन हम वगैरह कुछ लाए नहीं है, जो भी है वो तो चलो ठीक था। लेकिन जो 2021 में फिर उन्होंने मुझे कहा कि आपको इसी जगह से सटे हुए जगह पे ले जाता हूँ, ले जाऊँगा। अब वो मैनेज कर लेते थे रात को परमिशन वगैरह सब। जहाँ पे 20 साल पहले 5 तांत्रिक मिस्टीरियसली मरे थे, one by one, within span of, जैसे एक दिन कोई मरा, दो दिन बाद कोई, ऐसे। और उन्होंने बोला कि भाई शमशान घाट के यहाँ के जो वर्कर्स हैं ना, वो भी इस जगह में नहीं जाते हैं। और जहाँ पर चिता थी वहाँ मैं देखा हूँ सीढ़ी बनी हुई है, मैं देख रहा हूँ बिंदास बंदा, जो हम लोग गए थे करीब साढ़े बारह बज रहा था, बिंदा बंदा बिंदास सो रहा था कंबल लपेट कर।
अच्छा कोई ऐसे रैंडम बंदा।
हाँ वहाँ नहीं नहीं वहाँ का जो गार्ड है
वहाँ के जो होते हैं गार्ड।
अच्छा अच्छा।
उससे जो हट के जो जगह राम अशोक ने बोली थी वहाँ पे बोला उठ के वहाँ जा रहे हो, मतलब यहाँ क्यों जा रहे हो? नहीं नहीं, फिर राम अशोक जी ने कुछ बोला उनको, कोई नहीं मैं हूँ ना, ऐसे करके।
हाँ।
वहाँ किया हमने, बहुत तगड़े तगड़े वहाँ एविडेंस भी मिले।
क्या था सर? थोड़ा थोड़ा डिटेल में बताओ जब आप गए तो।
एविडेंस में हमें वहाँ ऑर्ब कहते हैं, कैमरे के सामने जैसे कुछ आपने देखा होगा कि मोस्टली आप फ्लैश लाइट से जैसे अंधेरे में रिकॉर्ड कर रहे हो तो देखा होगा कि मच्छर दूर से एकदम गोल सा दिखता है वीडियो में,
जैसे जुगनू एक जा रहा है ना उसको आप
हाँ।
हाँ वो उसी तरह का।
ग्रीन की जगह वाइट कर
लेकिन क्या है कि ऑर्ब है इसका, जो मच्छर तो समझ जाओगे आपकी ऐसे जा रहा है या ऐसे जा रहा है, ऑर्ब का जो पैटर्न होता है ना, बड़ा इंटेलिजेंट होता है। वो कभी ऐसे दिखेगा, फिर ऐसे दिखेगा, ऐसे दिखेगा, ऐसे करके।
सर किसका पैटर्न?
ऑर्ब, इंटेलिजेंट ऑर्ब। इस एक ये मैंने आपको पहले भी बोल चुका हूँ ना, किसी तरह का शेप ले सकते हैं ये, इस तरह का।
ऑल राइट
उसके बाद हमारे साथ एक और गया था, उनका सर भारी भारी होने लगा काफ़ी।
अच्छा।
तो फिर मैंने राम अशोक जी को बोला कि इनको भी थोड़ा थोड़ी देर के लिए रेस्ट देते हैं। मैंने कहा आप जाओ बाहर से घूम के आओ, दो बंदे के साथ वो बाहर चले गए। एक तो ये हुआ। तगड़ा इंसिडेंट तब हुआ जब वापस वहाँ से आए और रात के एक बज चुके थे, और तब मैं दिल्ली, हाँ रांची से दिल्ली आया था और मैं अकेला ही था अपने घर में, कोई था भी नहीं।
हम्म।
मैंने किचन में एक तरफ मैं चला गया अपना खाना रेडी करने के लिए, और दूसरी तरफ मैंने सोचा चलो कंप्यूटर ऑन करके डाउनलोड कर लेते हैं फुटेज। कंप्यूटर ऑन हो गया, विंडोज़ सेवन आया, अपने आप पासवर्ड डल रहा है उसके ऊपर।
अच्छा।
व्हाट?
हाँ यस।
कीज प्रेस हो रही थी या फिर बस वहाँ पर टाइप हो रहा था?
नहीं, वहाँ टाइप कीज नहीं प्रेस हो रही थी।
अच्छा।
क्या बात कर रहे हो?
बिल्कुल। अब देखो यही चीज़ कहते हैं ना कि हमारे जैसे लोगों को हर जगह बॉडी कैम भी लेके घूमना चाहिए, कहाँ क्या हो जाए।
हम्म।
<laughs> हाँ।
ठीक है। और दूसरे हाथ में मेरे रोटी थी, मैं गरम कर रहा था। मैंने कहा अरे ये क्या हो गया।
खुद पे खुद काम हो रहा है।
फिर जल्दी मैंने अभी खाना को बाद में करेंगे, मैंने कहा जल्दी से फुटेज निकालो। हमारा अराउंड 40 टू 50% फुटेज लॉस था। बहुत कोशिश किया रिकवर करने का, बहुत कोशिश किया, और स्टेलर सॉफ्टवेयर वगैरह सब है मेरे पास, मेमोरी कार्ड से आप डिलीट मार दो सब रिकवर भी कर दूंगा।
और उसमें वही ऑर्ब का पैटर्न था उस
और का पैटर्न था और भी बहुत कुछ। अब क्या आप कैमरे में आया होगा ये नहीं पता था ना। एक तो पहले मैं बता चुका कि एक में मैं फ्रीज हो गया हूँ, वो शायद वीडियो है यूट्यूब पे मेरी, आवाज़ चल रही है थ्रू आउट मैं फ्रीज हो गया हूँ।
हाँ फ्रीज हो गए।
देखिए ऐसी चीज़ें जब आप ऐसी जगहों पे जाओगे होगी,
हम्म।
आपके साथ यहाँ कभी नहीं हुई होगी, ऐसा नहीं हुआ होगा कभी कि कोई कोई बोल रहा है और वो फ्रीज हो गया, उसका विजुअल फ्रीज हो गया।
हम्म।
लेकिन जब ऐसी जगह पे आप जाओगे ना, एक्सपेक्ट करो कि हाँ ये होगा ये।
हाँ।
अब उससे क्या हुआ कि चलो आ तो गए, किसी तरह वीडियो भी अपलोड किया।
सर एक सेकंड, जब आप वो पासवर्ड डल रहा है तो आप क्या और घर के अराउंड कुछ फिजिकली नहीं फील हुआ, कुछ प्रेजेंस फील हुई कुछ?
नहीं, वो तो पहले बहुत बार हो चुका है। गौरव की डेथ के बाद तो प्रॉपर आवाज़ आता था, लगता था कोई नॉक कर रहा है। अब मैं सोने गया हूँ, नॉक स्पीकर हमारा जो वूफर था म्यूज़िक सिस्टम कंप्यूटर से कनेक्टेड था, उस पर टक टक की आवाज़ आती थी।
आपको डर नहीं लगता सर उस टाइम पे?
सर डर तो बचपन से नहीं है। आपको 12 साल पहले की चीज़ बताई कि मैं उस वक्त प्रूव करना चाहता था कि नहीं होता। और गौरव से मिलने के बाद उन्होंने नॉलेज भी इतना दिया और उनके साथ रहने से कि देखो ये चीज़ें हार्म नहीं करती है। अब मैंने प्लेन का एग्जाम्पल दिया था, प्लेन क्रैश होता है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं ना आपको अमेरिका जाना है तो प्लेन से ही तो जाओगे, कैसे जाओगे आप? परसेंटेज बहुत कम है। हर जगह अगर कोई कह दे कि हॉन्टेड है वहाँ हार्म हो रहा है, ऐसे बहुत इंटरनेट पे वीडियोस है कि लोग को तो आग लगा दे रहे हैं, कोई क्या है आग लग जा रहा है पानी में, पेड़ में, भूत, ये सब मैं तो देखिए उतना कॉमन है।
जैसा एक हमारे साथ घाट के ऊपर हुआ था।
हाँ मैं एक मिनट इसको कंप्लीट कर लेता हूँ। बुरा बताऊँ क्या हुआ था इसमें, मुझे तो देखो कुछ नहीं हुआ, वीडियो वीडियो सब डाल लिया। उसके दूसरे दिन मेरी मदर का फ़ोन आता है रांची से कि आज तुम्हारा भाई और उसकी वाइफ चले जाते, बच गए वो। मैंने कहा क्यों, क्या हो गया था? हमारा जो वहाँ घर है उसके आस उसके पास ना दो बड़े तालाब हैं और फिर रोड्स हैं तालाब के चारों तरफ, उसी रोड को कवर करके हमारे घर से आप आ सकते हैं।
और टाटा सफारी गाड़ी है। अब इतना मतलब मेरा ब्रदर आप कह लो कि एक तरीके से पायलट है वो, छोटी छोटी गलियों में उस गाड़ी को एक हाथ से नचाता है वो।
ठीक।
अब वहाँ उसने ये गलती कैसे कर दी, बैक कर रहा था और वो गाड़ी जा कर के तालाब में ऑल ऑल रोड मतलब ऑलमोस्ट घुस चुकी थी वो गाड़ी। तो एक कोई वहाँ पे लोहे का कुछ था, क्योंकि वो घाट भी है छठ का, आप छठ का घाट जानते हो ना?
हाँ।
छठ का वहाँ पे छठ का घाट भी, वहाँ पे पूजा वूजा भी होती है। वो फंस गया जा कर के, गाड़ी का कोई पार्ट एक्सल फंस गया। वो मतलब ये लोग फिर पहले उसके बाद पब्लिक आ गई, लोगों ने दोनों को निकाला और उसके बाद धीरे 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 वो लोहा वो टूट रहा था, अलग हो रहा था वो सीमेंट से।
अच्छा।
हाँ, तो कोई मित्सुबिशी वाला जा रहा था वहाँ से, लैंसर, लैंसर नहीं, कौन सी मित्सुबिशी जो भी है, एसयूवी, कोई बड़ी एसयूवी है ना जो, वो जा रहा था, उसके पास सारे इक्विपमेंट थे, रस्सी वस्सी जंजीर वगैरह थे।
एंगल टाइप का कुछ।
उसने फिर सहारा दिया और फिर तब तक क्रेन आई, क्रेन ने गाड़ी को खींचा।
अच्छा।
तो ये तो गलत चीज़ एक ये हुआ और मैं मान नहीं सकता था कि हाँ, क्योंकि मैं देख रहा हूँ 2012 मैंने ही उसको ड्राइविंग की ट्रेनिंग दी थी 2012। अब सोचो उसको मैंने गाड़ी सिखाया है एन एच एट पे चलाना, जो जयपुर दिल्ली अपना है वहाँ सिखाया है। ये आपका ये कह लो कि जो अपना रिंग रोड है, रिंग रोड पे मैंने उसकी ड्राइविंग सिखाई है रात में। धीरे धीरे वो पक्का हो गया और वहाँ पे आपको पहाड़ी भी है, अच्छा चला था। लेकिन उसके साथ क्या मैंने कहा यार कोई नया बंदा कर सकता है ऐसा। फिर मैंने राम अशोक जी को बोला, राम अशोक जी पता है हमें ना बार बार वहाँ मिस करने के लिए नहीं जाना चाहिए, हम क्यों गए थे? तो उन्होंने बोला कि सोचे राज भाई एक वीडियो भी हो जाएगी थोड़ा। मैंने कहा देखो पता तो है कि वहाँ कुछ है, अभी ये बुरा लग गया वहाँ पे जो भी है कि तुम यहाँ पर आकर के एक तरीके से एक होता है ना कि नुमाइश नुमाइश कर रहे हो। तो मैं उस टाइम ये मैं थोड़ा डर गया था इस पर।
तो आपने अपने भाई से पूछा था कि एक मतलब कुछ दिखा हो, कुछ गलती मतलब कैसे हुई गलती?
नहीं, उसने तो मुझे बोला कि पता ही नहीं। मैंने कहा यार तुमसे कैसे हो गया? बोला बैक गियर में मुझे पता ही नहीं चला। उसने ये बोला कि पता ही नहीं चला, लगा कि खींच लिया किसी ने। उसने ऐसा बोला मुझे। मैंने कहा हो सकता है कि वो अचानक से जो कुछ हुआ होगा उसको ऐसा लगा होगा। वो मेरे साथ नहीं हुआ, लेकिन ये मुझे डराने के लिए तो बहुत ये काफ़ी था ये चीज़।
और सर वो जो आप स्पीकर में आवाज़ आना और टक टक होना कह रहे हो, ऐसे और क्या रियल एक्सपीरियंसेस हुए हैं आपको कम्युनिकेशन के?
एक नोएडा के फ्लैट में मैंने 2017 में आया था इन्वेस्टिगेशन करने, और जो जिस लेडी ने बुलाया था, सरासर तो हम नहीं बोल सकते कि अरे इसको ऐसे ही दिखता होगा, साइकोलॉजिकल कुछ होगा। पेशे से डॉक्टर है और उनके हस्बैंड भी डॉक्टर, उनमें लड़ाइयाँ वड़ाइयाँ काफ़ी होती थी। खैर उनके हस्बैंड कुछ टाइम के लिए अलग रहने, उनकी दो बेटी थी, अब वो रेंट पे वहाँ पे घर पे रहने लगी। उन्होंने बोला कि मेरी छोटी बेटी के ऊपर जो है एक आपका स्टोरेज था प्लास्टिक का, वो ऑलमोस्ट गिर गया था अपने आप, और बड़ी बेटी को कुछ दिखता है, परेशान रहती है। सुबह में क्या होता है कि डाइनिंग टेबल पे जब वो उठती है सुबह तो सारी चीज़ें अरेंज्ड होती है, जैसे रीडिंग टेबल भी है डाइनिंग, तो पेन है, पेन बिल्कुल अरेंज करके एकदम अरेंज उसको मिलता है हर कुछ, कि लगता है इसको किसी ने ठीक किया है। पर्दा जो है घर का सुबह में खुला मिलता है हॉल का। फिर उसके बाद मैंने कहा देखिए मुझे ना इसकी हिस्ट्री जाननी पड़ेगी, तो जो मकान मालिक थे उनको बुलवाया गया, वो आ गए मकान मालिक। मकान मालिक ने ऑफ कैमरा, देखिए ये काम हमें हम ऑफ कैमरा करते हैं क्योंकि इन लोगों का पर्सनल इस पे वो है, है ना, कोई पर्सनल बातें अपनी बता रहा है। उन्होंने मुझे बताया कि बेटा ये घर एक्चुअली उन्होंने अपनी बेटी के लिए लिया था, और उनकी बेटी का एक था कि बड़ा फैमिली ओरिएंटेड थी कि उनके हस्बैंड के पास घर नहीं था अपना, 25 साल की लड़की थी, तो उसके डैड ने गिफ्ट दिया था। और उनको एक होता है ना लोगों का एक सपना कि अपना घर होगा उस तरह का, और काफ़ी मतलब सजा सजा कर रखना, मेंटेन कर, ये सब शौक था। और डेंगू डेंगू में उनकी मौत हो गई और प्रेग्नेंट थी वो।
अच्छा।
और इसमें न्यूज़ व्यूज़ पे भी आया था, न्यूज़पेपर में, इसमें डॉक्टरों पर जो है गाज गिरी थी कि उनकी कुछ लापरवाही है इसके अंदर। ये भी जो रहने आई थी घर में पेशे से डॉक्टर थी। फिर जब मैं वहाँ इन्वेस्टिगेशन के लिए गया हूँ तो जो जो चीज़ मेरे सारे इक्विपमेंट में, एक कंपास भी होता है हमारा, मैग्नेटिक कंपास ऐसे ऐसे घूमने लगा था, इतना ईएमएफ था।
अच्छा।
और K2 मतलब उसकी भी वीडियो होगी, बहुत कुछ वहाँ भी लॉस हुआ था। फिर मैंने देखा, और जनरली हम इन्वेस्टिगेशन अंधेरे में करते हैं ताकि हम चीज़ों को समझ पाएँ, और हमारे आईआर कैमराज होते हैं, आईआर अंधेरे में काम करते। किचन से लगा प्रॉपरली किसी ने ग्लास फेंका है, अब ग्लास गिरा था ढम से जा कर के। फिर मैं एक और कमरे में गया, आप बिलीव नहीं करोगे, हाँ, घड़ी का ना, घड़ी का कांटा जैसे ये नौ नौ पे आया ना, नौ पे रुक गया था। जब मैं गया ना नौ पे रुक गया, फिर थोड़ा सा नीचे गया, फिर ऊपर आया।
ओ।
अब इसको टेक्निकली समझा देता हूँ। मैंने क्या कहा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय क्षेत्र बनाते हैं, और ये जो कांटे वाली घड़ी जितनी होती है ये सब इसी थ्योरी पे काम करती है। तो इस, इस तरह की शक्ति को इसको मैनिपुलेट करना बड़ा आसान है, उनके लिए बहुत ईजी है रादर देन आकर के हमसे बात करना। अगर उल्टा कभी कभी घड़ी घूमे डरिएगा मत, वो इंडिकेट कर रहे हैं कि हम यहाँ हैं।
हाँ।
सर आम इंसान तो डर जाएगा, आप तो हो थोड़े जिगरे वाले और आप तो प्रोफेशनली हटा रखा।
डर नाम का शब्द तो आपने सुना नहीं है, देखो।
सर आप अच्छा बता भी ऐसे ही रहो कि नॉर्मल बात है, कोई दिक्कत नहीं है। हम हम अपने साथ सोचें तो भैया हमारी तो बिल्कुल ही टाइट हाँ।
वहाँ पैंट गीली हो जाए हम जैसों की तो।
घड़ी उल्टी चल रही है, वक्त उल्टा चल रहा है तो बंदा तो ही जाएगा।
हाँ, एक चीज़ मैं बोलूँगा कि इस तरह की पावर से मेस नहीं करना चाहिए, मज़ाक नहीं करना चाहिए। अननेसेसरी आप अगर अब मुझे कोई बोलता है ना कि शमशान घाट वहाँ चलो फिर उसी जगह निगमबोध, मैं नहीं जाऊँगा क्योंकि पहली बार तो देखो कंफर्मेशन हो गई फुटेज लॉस, दूसरी बार तगड़ा झटका लगा मुझे। अब नहीं, अब तो फिर यही लगेगा कि ये ये तो बस टीआरपी ले रहा है अपना ये।
हम्म, ये हमारा यूज़ कर रहा है इस
यूज़ कर रहा है।
सर फिर क्या हुआ? आपने देखा वो क्लॉक उल्टी चल रही थी, उसके बाद क्या हुआ और क्या क्या चीज़?
फिर उसके बाद मैंने बोला कि हाँ, मुझे इंडिकेशन मिल गया कि आप यहाँ हैं और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस घर को छोड़ दीजिए। अ, अब ये आपके रहने की जगह नहीं है। और यहाँ पे दो बच्चियाँ हैं मासूम सी, उनको परेशानी हो रही है काफ़ी। ये मैंने बोला। उसके बाद मुझे तो ऐसा कुछ हुआ नहीं, फिर मैं इन्वेस्टिगेशन पर आया, बट वो एनर्जी बस सेशन बोलते हैं, वो भी हमने करने का कोशिश किया था वहाँ पे क्लींजिंग के लिए। अ, फिर मैंने बोला डॉक्टर मैम को कि देखिए जी, I am sorry, आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं इसको भगा दूंगा, हटा दूंगा, मैं नहीं कर पाऊँगा, और आप भी इस पे ज़्यादा पैसे वैसे मत खर्च करो जो कोई कह रहा है, कोई भी मौलाना बोल रहा है, तांत्रिक कह रहा है कि हम कर देंगे, मान के चलो कि प्रॉपर्टी उसी की है ये, और किसी के प्रॉपर्टी को आप ऐसे कैसे खाली करा दोगे?
जाएगी नहीं यहाँ से वो।
और अब वो ऐसे फॉर्म में है कि खाली करा ही नहीं सकते आप। अगर फिजिकल इंसान होता तो पुलिस आकर के कोर्ट खाली करा देते, मान लो किसी किसी बात, अभी कैसे कराएंगे?
हाँ।
प्रॉपर्टी किसी के नाम हो जाएगा, कोई खरीद लेगा, वो वहाँ से नहीं जाना चाहे नहीं जाएगी, जो मर्जी कर लो आप।
हम्म।
आपको दिखाता हूँ वो इसकी उसी का एविडेंस है।
अच्छा सर मैंने ना ये बहुत वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पे कि भानगढ़ बहुत ज़्यादा हॉन्टेड प्लेस है, बहुत वहाँ पे अक्सर भूत आते रहते हैं और लोग एक्सपीरियंस करते हैं। साथ ही साथ ये भी देखा है कि भानगढ़ में तो कुछ है ही नहीं, ये बस अफवाहें हैं, यूट्यूब पे व्यूज़ के लिए करते हैं। तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ।
भानगढ़ में, हाँ भानगढ़ में कुछ नहीं है। इसको Gaurav tiwari ने ऑफिशियली ऑफिशियली अनाउंस कर दिया था indian paranormal society और एक उस वक्त में नेशनल ज्योग्राफिक की एक एसोसिएट कोई प्रोडक्शन कंपनी थी उसके साथ मिलके। भानगढ़ के ऊपर जो स्टोरी है रानी रत्नावती और तांत्रिक वाली, ऐसा कुछ नहीं। देखिए उससे पहले मैंने भी पढ़ा हुआ था गौरव से मिलने से पहले, और मेरे अंदर भी था एक ये कीड़ा था कि भानगढ़ तो जाना है, क्योंकि मैं मानता नहीं था ये सब। ऐसे ऐसे स्टोरी थे कि वहाँ से पक्षियाँ गुजरती है तो उनके पंख जल जाते हैं, वो नीचे गिर जाती है, और रात को जो है पत्थर जो है वो स्टैच्यू का रूप ले लेती है और चलने लगती है।
इंसान
हाँ, ये सब बात मुझे पचती नहीं थी। एनर्जी कहीं भी हो सकती है। डर वहाँ पे इसलिए लोगों को रात में लगता है कि उसका जो स्ट्रक्चर है, हाँ, जो जैसे अरावली बता रहे थे, अरावली हमारा दिल्ली से शुरू होता है और इनिशियल गुजरात तक जाता है रेंज, उसी में है ये।
खंडर नुमा।
तो जो जैसे किला है, किला के मतलब ऐसे करके पहाड़ है आर्क शेप में। और सियार सियार जानवर आप समझते हो, ठंड के टाइम में वो या, या गर्मी में चिल्लाते हैं ना, सियार, हाँ, जब चिल्लाते हैं तो बिल्कुल लगता और कोई औरत चिल्ला रही, रो रही है।
सियार हाइना
हमें वहाँ इन्वेस्टिगेशन में कुछ नहीं मिला है, बाकी कहा नहीं जा सकता है किसी का एक्सीडेंट हुआ, कुछ हुआ, मर्डर हुआ। भानगढ़ में मेरे ख्याल से कोई मर्डर वर्डर तो नहीं हुआ है।
वो आसपास में क्या एक गाँव का माहौल है, पहले क्रिमिनल एक्टिविटी भी बहुत एक सुनसान इलाका है, तो पहले के टाइम में वहाँ पर लूटपाट वाला भी सीन होता था। तो वहाँ पर लोग अगर मार के किसी को डाल जाएँ तो लोग तो ये सोचेंगे कि यहीं पर इसकी एंड हुआ है। और एक एक स्टार्टिंग से ये रहा है कोई भी एक बंद जगह और एक खंडर नुमा जगह होती है तो नेगेटिविटी थोड़ी बहुत आती है, इसमें कोई वो नहीं है।
और एक और थ्योरी है भानगढ़ के बारे, हालाँकि इसको मैं साबित नहीं कर सकता, कि माना जाता है कि भानगढ़ किला जो जिस टाइम में भानगढ़ बहुत आज़ाद था, अंग्रेज़ बेसिकली इंडिया के जो भी संपदा थी, गोल्ड वोल्ड जो सब, वो सब लूट के ले जा रहे थे अपने देश। तो वहाँ पे जो राजा थे भानगढ़ के, अजबगढ़ के, इन्होंने मिल करके डिसाइड किया कि हमारे पास जो भी सोना चांदी है, इनके पास बहुत था भंडार, इन सबको हम अंडरग्राउंड करेंगे, ताकि अगर उधर से हमला होता है या कुछ होता है तो ये लूट ना पाए। तो एक ये भी है कि गवर्नमेंट को, जब गवर्नमेंट आई, भारत जब आज़ाद हुआ, क्योंकि आज़ादी से पहले तो भानगढ़ का कोई भी किस्सा नहीं है, आज़ादी के बाद जो भी ये किस्सा है, ये ये मेरा वेरीफाइड है। तो गवर्नमेंट ने ये अफवाह उड़ाई, फालतू लोग वहाँ ना जाएं, इस तरह के लोग ना जाएं, मतलब ट्रेज़र हंटिंग के लिए, क्योंकि ज़मीन क्योंकि ज़मीन के अंदर जो भी चीज़ है वो तो सरकार का है, सरकार उसे जब चाहेगी निकालेगी, एक ही है, बट कंफर्मेशन मैं नहीं दे सकता।
और बहुत सारी होती है वहाँ पर। और जैसे पुरानी अपनी जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, जो जिस ताजमहल हुआ, ये भानगढ़ किला हुआ, तो ये सब आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया के अंडर आती हैं। तो ये जितनी भी जगह जो एएसआई के अंडर में आती है, वहाँ ये जो बोर्ड जो दिखाते हैं वीडियोस पे पाँच बजे वाला, छः बजे वाला, ये सब जगह सेम होता है, कहीं ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता। तो उनकी एक पर्टिकुलर टिप्पणी है जो सब जगह बोल जाती है, उसको ये लोग भूतिया बना के और कुछ और बोलते हैं कि वहाँ पर बाहर से भी, क्योंकि एक सरिस्का टाइगर रिजर्व एक नेशनल पार्क है और उससे सटा हुआ है वो पूरा रेंज, तो उसके जो ऊपर की पेरिफेरी है वहाँ पर जोन्स बने हुए हैं, वहाँ से भी पूरे हम भानगढ़ को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो वहाँ पर नाइट पेट्रोलिंग भी बहुत होती है, तो कभी ऐसा किसी को महसूस हुआ नहीं है।
अच्छा सर, राजस्थान के लिए वैसे ही बहुत कहते हैं कि जो पुरानी हवेलियाँ होती हैं काफ़ी हॉन्टेड रहती हैं, मतलब टीवी पे भी देखा है। तो आप कभी विजिट किया आपने कभी किसी पुरानी हवेली पे और कुछ हुआ हो कभी, या सिर्फ अफवाह ही है किसी?
राजस्थान में बहुत जगह, बहुत जगह। नहीं नहीं, अफवाह नहीं बता रहा हूँ। Rajasthan has been associated with lots of warfare.
लड़ाई झगड़ा ये सब। और जहाँ पे लड़ाई झगड़ा भी जो होता था तो देखिए लड़ाई झगड़ा होता था, अपोनेंट आता था तो उनकी औरतों के साथ बदतमीज़ी करना, मार देना, बच्चों को मार देना, तो चारों तरफ जो है आप कह लीजिए कि सफरिंग ही था। तो ऐसी कोई भी जगह हम मानते हैं कि जहाँ ये सब हुआ होगा वहाँ हॉन्टिंग हो सकती है। आप यूनियन कार्बाइड का ही हादसा ले लो, भोपाल वाला।
जिसकी कल एक पुण्यतिथि है दो दिसंबर को ही हुआ था।
हॉस्पिटल ही बंद है एक पूरा भोपाल में। उसका कहते हैं कि उसका बेसमेंट तब से खुला ही नहीं है। मतलब वहाँ पे बाद में ऐसे ऐसे घटनाएं होने लगे थे।
तो वो आज तक बंद है?
हाँ, बेसमेंट बंद है, हॉस्पिटल भी बंद है, वहाँ कोई नहीं गया है, जा नहीं सकता है। बहुत तगड़ी तगड़ा पहरा भी रहता है पुलिस का, बहुत बड़ा हॉस्पिटल है। तो जहाँ पे भी कुछ सफरिंग हुई हो, यह पॉसिबल है। और राजस्थान में बहुत सफरिंग हुई है पहले, लड़ाई झगड़ा, कोई भी ऐसी जगह हो आप देखो कि पहाड़ों में आप देखो अगर हिल स्टेशंस में अंग्रेज़ों ने वहाँ भी बहुत अत्याचार किया है लोकल्स के साथ।
तो सर आप कभी किसी लोकेशन पे गए हो, आपने कुछ एक्सपीरियंस किया हो वहाँ पे?
राजस्थान का कुलधरा का तो मैंने बता ही दिया, और एक हमारा था इस
कोई हवेली का हो।
अभी आप जो बता रहे थे हिल स्टेशन का बता रहे थे शायद, लोहा घाट,
नहीं नहीं, लोहा घाट तो यहाँ उत्तराखंड में।
बताओ उसका बता दो,
उसका उत्तराखंड का वो जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग है वो स्टोरी।
बताओ ना।
फ्रेंच डॉक्टर एक हुआ करता था, आज़ादी के बाद की बात है। उसके दिमाग में कीड़ा आ गया था माइंड में कि मरने और जो इंसान मरने वाला है, लाइफ और डेथ के बीच में होता क्या है वो जानना चाहता था। तो उसने क्या हुआ था कि बहुत बड़ा ना उसका वो है आपका फार्म हाउस है वहाँ पे, डॉक्टर डेथ के नाम से फेमस है वो, डॉक्टर डेथ। तो गांव के आसपास के जो भी लोग आते थे वहाँ पे इलाज कराने के लिए, वो क्या करता था उसका ये पार्ट को काट करके ज़िंदा ही रखता था, उसको मरने नहीं देता था। मतलब उसका ब्रेन व्रेन सब दिख रहा है।
अच्छा।
और धीरे धीरे उनकी बहुत मतलब बहुत गलत इसमें मौत होती थी हालत में, बहुत पेन में, और हाथ वाथ भी बांध बांध के रखता था। और एक के साथ नहीं बहुतों के किया, पचास साठ लोगों के साथ किया है। तो वहाँ सफरिंग बहुत हो गई, बहुत ज़्यादा। उसके बाद धीरे धीरे उसके घर में मरने लगे लोग, उसकी बीवी, उसके बच्चे।
तो वो पेशेंट अगर वहाँ पे कोई आता था तो उसके हाथ पैर बांध के ऐसा टॉर्चर करता था वो?
टॉर्चर नहीं करता था वो, एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट जानने का, उसको मौत, ज़िंदगी और मौत के बीच में क्या है वो जानना चाहता था वो।
अच्छा।
पूछता भी था आकर के, जैसा कहा गया कि तुमको कैसा लग रहा है, जो बोलने लायक है। लेकिन मेरे को लगता है कि ऐसी अवस्था में कोई होगा तो क्या बोलेगा।
सही बात।
और उसी से लगभग एक किलोमीटर दूर हट के उसका अपना चर्च है, और चर्च के नीचे वहाँ पे वो है, उस, उसका कब्रिस्तान है, उसकी पूरी फैमिली का नौ कब्र है।
जहाँ मोस्टली पैरानॉर्मल एक्टिविटी बहुत होती है बहुत ज़्यादा एक्टिविटी।
मैंने तो किया हुआ है वहाँ। हाँ, वहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है, कब्रिस्तान में बहुत होता है। एक न्यूज़ चैनल के साथ मैं गया था, बहुत नामी एंकर है, नाम नहीं लूँगा, उनका परमिशन नहीं लिया है, बहुत बड़ा चैनल है। उन्होंने लास्ट में बोला, वकार अब बंद कर दो।
वहाँ पे कब्रिस्तान मतलब है, आप ढूंढो आपको मिल जाएगा वो।
पर हुआ क्या उनके साथ हुआ क्या था अगर आप बता सकते हो?
किसके साथ?
यही जो आप कह रहे
जो उनकी फैमिली मरने लगी फिर वो
वो उसकी तो डेथ हो गई फिर ना, वो भी
उसकी डेथ हो गई तो जो कब्र है वहाँ एक्टिविटी किसकी होती है? उसी डॉक्टर
वही वही डॉक, डॉक्टर की होती है, डॉक्टर की फैमिली की होती है।
अच्छा वो लोग अभी भी ट्रैप्ड है यहाँ पे मतलब।
अंदर देखिए जो उसने एक बना रखा था ना अंदर में, जहाँ पे वो रखता था लोगों को काट के सर उसका, आ, मुक्ति कोठरी बोल करके नाम दिया हुआ था, वहाँ पे सबको रखता था।
हाँ। अच्छा।
अंदर में क्या है कि अंदर की जो प्रॉपर्टी है अभी किसी बहुत बड़े दिल्ली के बिजनेसमैन ने ख़रीदा हुआ है, रहता वहाँ कोई नहीं है, बट वहाँ साफ साफ लिखा है trespasser will be prosecuted and वो पर्टिकुलर आदमी मैंने सुना है कि जुडिशियरी से रिलेटेड है। तो अगर कोई कोशिश करता है बिना उससे परमिशन ली, पहले तो परमिशन देगा नहीं भाई, क्यों कोई देगा परमिशन कि हम, और अगर वो दे भी देगा तो आ, नहीं देगा, मतलब देगा ही नहीं परमिशन और पकड़ा गया कोई बंदा उसमें तो खामखा उसको कोर्ट,
जहाँ वो डॉक्टर और उसकी फैमिली को दफनाया था वहाँ पे आप
वहाँ तो जा, वहाँ जा, वहाँ जा सकते।
वहाँ ओपनली टूरिस्ट प्लेस है वो।
पर वहाँ पे आपको फील हुई जब आप
हाँ वहाँ पर
हाँ वो जो चर्च है, चर्च के साथ में है, वहाँ है।
इन्वेस्टिगेट करने गए। पर वो जब आप कम्युनिकेट करते हो बस वो आपको सिग्नल्स देते हैं, कभी नुकसान नहीं करा किसी का, या आपने कुछ फिजिकल वो नहीं देखा, टेम्परेचर ड्रॉप या सर भारी या चक्कर आना या कुछ घर आके बुखार होना, ये सब नहीं देखा।
डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। जिसका ऑरा भारी होता है, हैवी होता है, उसको तो बेसिकली वैसा कुछ होता नहीं, बट जिसका कमज़ोर होता है उस पर इम्पैक्ट हो सकता है, लाइक बुखार आप कह रहे हो, सर भारी होना, चक्कर आना।
कई लोगों के फाइनेंस, जैसे Deevesh के साथ हुआ था कि उनके घर में हुआ था, मैं चाहता हूँ आप ऑडियंस को बताओ वो वाला।
जैसे इसका इंसिडेंट एक बार हुआ था। एक एक इंसिडेंट तो संजय वन का ही था, जो हमारी टीम थी जो गर्ल्स थी वहाँ पर साइकोलॉजी की, हमने खूब ट्राई किया कि हमको अपनी मौजूदगी का एहसास करवाएँ, कुछ भी ऐसा पार्ट जो किसी को महसूस हो, आप जैसे किसी के ऊपर अपन हाथ रखते हैं या किसी के पैर पे टच करते हैं तो महसूस होता है कि वो टच कर रहा है, तो ऐसे एहसास करवाएँ। तो हम बहुत देर से ट्राई कर रहे थे, कुछ नहीं हुआ। हम जैसे ही एकदम से एक पोजीशन ऐसी आई, वहाँ एक प्लेस ऐसा है संजय वन में, वहाँ सारे जितने भी कैमरे थे, के टू मीटर, सब कुछ बंद हो गया, बिल्कुल सब कुछ बंद हो गया और सब परेशान हो गए क्या हो रहा है।
अच्छा।
और जैसे ही मुड़ के चलने लगे तो जो साथ में एक जो लड़की चल रही थी उसके किसी ने बाल खींचे, प्रॉपर बाल खींचे, और वो उसके बगल में कोई नहीं था उस समय, वो अकेली चल रही थी। और वो उसने बोला कि सर मेरे किसने बाल खींचे हैं, आप लोगों ने मजाक तो नहीं किया मेरे साथ, हम क्यों करेंगे मजाक भाई। तो उसको महसूस हुई ये चीज़। उसके बाद मेरे साथ जो इंसिडेंट हुआ, मैं किससे एक बार मिला था सोशल मीडिया के थ्रू, एक फेसबुक पे कोई फ्रेंड बने थे मेरे, तो एक दो दिन बात हुई, उन्होंने बताया कि मेरी फैमिली में इशू है, हस्बैंड की डेथ हो गई। हस्बैंड बहुत अच्छी गवर्नमेंट की पोस्ट पे थे, बहुत अच्छे लेवल पे थे, पीसीएस ऑफिसर थे वो, और उनकी डेथ हुई।
अब वो परेशान रहने लगी तो वो जो उनकी स्पिरिट थी वो उस लेडी के साथ कुछ गलत करती थी।
हस्बैंड की स्पिरिट आके वाइफ के साथ
सेक्सुअल हरेसमेंट उसके साथ होता था,
हस्बैंड वाइफ हस्बैंड की स्पिरिट वाइफ के साथ करती थी।
करती थी। ये उन्होंने प्रॉपर एक बार नहीं दस बार कई जनों के सामने उनकी फैमिली में भी ये बताई तो फैमिली वाले सोचे कि क्या मजाक कर रही है या क्या बकवास कर रही है।
हम्म।
उनकी साथ की जो उनकी कलीग्स थी उनको बताया उन्होंने, कुछ ने माना कुछ ने नहीं माना। और मेरा उनसे मुलाकात होना एकदम से नेचुरली ही हुआ, मैं ना उनको जानता था और उन्होंने एक ऐसा बीच में पॉइंट आया कि अपना आप ही सब कुछ, कोई इंसान पहली बार आपसे मैं मान लो मिल रहा हूँ तो मैं मेरे बारे में सब कुछ थोड़ी बताऊंगा, वो सब कुछ उसने मेरे को देख के अपना आप सब कुछ बताया। फिर उनको हमने बताया कि आप अपने उसका हस्बैंड का पिंडदान करो या जो भी चीज़ है, तो वो पूरी प्रोसेस उनसे करने के लिए बोला, लेकिन वो थोड़ा सा रुक रही थी।
हम्म।
उस बीच में मेरी उनसे बातचीत बढ़ गई और उनके जो हस्बैंड थे उन्होंने मेरे को परेशान करना शुरू कर दिया।
अच्छा।
ये मेरे लिए सबसे डरावना पल था कि मैं लेटा हुआ हूँ और एकदम से कभी चेहरा दिख रहा है, कभी कोई हाथ दिख रहा है, कभी ड्रोर मेरे अपना आप खुल रहे हैं। वो तो मैंने सामने लाइव दिखा है। हम बैठे हैं, दो तीन जने मेरे फ्रेंड बैठे हुए थे, वाइफ बैठी हुई थी, मैं बैठा हुआ था, और ड्रोर एकदम से अपना आप खुला है। अब ड्रोर जब खुलेगा जब ढलान पे है, लेकिन ढलान तो उल्टी अपोजिट साइड में उसकी, कैसे खुल जाएगा?
हम्म।
और ये दोस्त वो सबको दिख रहा है, सिर्फ आपको ही दिख रहा है?
सब सब सबको दिख रहा है, ये चीज़ सबको दिख रही है। हमारी लड़ाइयाँ फैमिली मतलब हमारे झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ गए। फिर मैंने थोड़ा सा कट किया उसको ना, उस पार्ट को कि मेरे से जो उसका अटैचमेंट बढ़ा था, उसके उनके हस्बैंड का भी बढ़ा था, तो वो चीज़ ख़त्म की। उन्होंने जब पिंडदान किया, पूरी पूजा पाठ की, सब कुछ किया, तो उसके बाद जाके उनको थोड़ी सी रिलीफ मिला।
आपको और किस तरीके से परेशान किया उनकी स्पिरिट ने?
मेन तो लड़ाइयाँ हुआ, एक्सीडेंट हो गया था मेरा एक।
अच्छा।
नॉर्मली स्कूटी जा रहा था, कुछ भी नहीं था, कुछ भी, और फिर भी मैं एकदम से गिर गया। जैसे एकदम से कॉन्शियसनेस में अपन जैसे आ, सोते वक्त ऐसा लगता है ना झटका सा लगा हो, एकदम से हम खड़े हो जाते हैं, ऐसा सीन हुआ मेरे साथ स्कूटी में।
हाँ।
और ऐसा मैं मतलब आज भी सोचता हूँ उस पल को सोच के कि ऐसा हो कैसे सकता है कि मैं सही चल रहा हूँ, प्लेन रोड है, एकदम से ऐसा लगा कि कुछ टकरा गया हो और मैं गिर गया। तो ये चीज़ मेरे साथ बहुत मतलब रोंगटे खड़े कर देने वाली।
फिर आपने बस बात कट करी और चीज़ें रिजॉल्व हो गई।
बात कट करके और मैंने पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ से थोड़ा सा साइड बना के, और मैं हमारा एक आश्रम है वहाँ पर जाके थोड़ा सा मैं दूसरे कामों में खुद को बिजी रखना शुरू कर दिया। वो चीज़ मैंने काफ़ी टाइम तक छोड़ दी थी। अभी कुछ टाइम से हमने मैंने फिर दोबारा स्टार्ट की। एक बार बीच में मैंने हमारे पुराने एक मंदिर है बहुत शिव का बहुत बड़ा, उसमें एक्टिविटी हमने चालू की थी कुछ कुछ मेरे दो बुआ के बच्चे थे, उन दोनों को साइड में बैठा के, और मैंने पूछना शुरू किया कुछ वहाँ पर। तो अब सपोज that यहाँ पर बहुत सारे प्लांट्स लगे हुए हैं और कुछ भी हवा नहीं चल रही, कोई प्लांट नहीं हिल रहा, और बीच में जो मंदिर की घंटी होती है वो अपना आप हिलने लग गई। मैंने कोशिश की उसको भेजने की वापस कि मेरे से गलती होगी, मेरे को माफ़ करो और आप अब जा सकते हो, लेकिन वो नहीं गए। फिर मैंने पूजा पाठ की, क्योंकि मंदिर तो था ही वो, लेकिन शिव का मंदिर था तो ये ऐसी चीज़ें होना आम बात है। सेकंड थिंग कि मेरे बगल में जो दो बच्चे थे, एक का नाम गौरव, एक का नाम शानू, तो एक का नाम ऋतिक ना, तो मैंने पूछा उस मीटर के थ्रू और इकोवैक्स के थ्रू कि जो जिसने जिसका मैंने हाथ पकड़ रखा है, सपोज that मैंने राज जी का हाथ पकड़ रखा है, तो अब ये बात हम तीनों को पता है कि हम तीनों का नाम क्या है, लेकिन जो आम कोई है नहीं यहाँ पर इस समय मौजूद, उसको कैसे पता होगा? तो मैंने जिसका हाथ पकड़ रखा है उसका नाम बताइए आप, उसका नाम का पहला अक्षर क्या है? तो उन्होंने पहला अक्षर बता दिया।
कैसे बताया?
जैसे इनका नाम राज है तो रा, आवाज़ आई प्रॉपर।
आवाज़ आई आप? और वो आवाज़ किसी डिवाइस में आई थी?
वो डिवाइस में आती है, इकोवॉक्स एक फ़ोन के अंदर ही सॉफ्टवेयर है,
नहीं, फ़ोन के अंदर नहीं, मैं करेक्ट कर देता हूँ।
जो टेक्निकली फील्ड है,
इकोवॉक्स एक इसके लिए जो है ना, एक तरह का इन्वेस्टिगेशन के लिए ऐप है, हम इसको कहते हैं ईवीपी, इलेक्ट्रॉनिक वॉइस फिनोमेना। उसके लिए अलग से हार्डवेयर भी आता है, just it's just like a microphone sound recorder. और अब थोड़ा डेवलपमेंट हुआ तो हम हमें क्या है कि ईवीपी जब हम करते थे तो हमें कंप्यूटर पे ना जा करके उसको एम्पलीफाई करके ऑडासिटी वगैरह में सुनना पड़ता था कि क्या बहुत क्षीण सी आवाज़ होती, बहुत बहुत लो हल्की, हाँ बहुत बार बार सुनोगे तब। इकोवॉक्स आने के बाद ये हो गया कि लाइव आप उस चीज़ को सुन सकते हो।
तो इसमें ये भी पता चलता है कि फीमेल की आवाज़ है या मेल की आवाज़ है।
आ, पता चलता है, लेकिन फिर भी हम कंफर्म करते हैं, इसको हम फिर कंफर्म करते हैं। ठीक है, फीमेल की आवाज़ आई, एक ही जैसी वो आवाज़ होती है, क्योंकि इकोवॉक्स में ऐसा नहीं है कि मतलब एकदम एग्जैक्ट आवाज़ उसकी आ जाएगी।
अच्छा।
फिर इसको कंफर्म करते हैं कि क्या आप फीमेल हैं तो तीन बत्ती जला सकते हैं, अगर उस पर आई तीन बत्ती।
हाँ।
देखिए बहुत सारा जो गैजेट्स होता है ना, उसको फिर हम मतलब सिंक्रोनाइज करके तभी हम डिसीजन लेते हैं इतना बड़ा।
जो एनर्जी है उसको जो मतलब एकदम सिंपल जो चीज़ लगेगी ना, सपोज that इसमें उसने लाइट नहीं जलाई लेकिन इसने सेंसर वाले में लाइट जला दी, तो उसको हम हाँ ही मानेंगे उसकी। तो ये भी एक वो है।
अच्छा।
और ऑडियो बॉक्स से रिलेटेड आपके साथ एक और इंसिडेंट हुआ था आपके फादर के साथ ही।
हाँ, बेसिकली क्या था कि मेरे दादाजी की डेथ हो गई थी, तो डॉक्टर और मेरी फैमिली मेंबर सब थे हॉस्पिटल में नहीं, घर पे ही था।
हॉस्पिटल में।
ये साढ़े दस बजे के आसपास की बात है। तो हम बेड पे मैं बैठा हुआ था उनके सिर के पास, और वो उस समय जा रहे थे, मतलब उनकी प्राण निकल रहे थे। वो हमने प्रॉपर देखा है लास्ट में उनकी आंखें एकदम से ज़ोर से बंद होकर आंखों के द्वारा चले गए हैं। अब डॉक्टर ने घोषित कर दिया कि ये जा चुके हैं ना। तो मेरे को एकदम से ध्यान आया कि कुछ तो हो सकता है यार, कुछ मैं इसमें कर सकता हूँ कि वो गए नहीं गए, सच बोल रहे हैं नहीं बोल रहे। और मेरे को ये भी था कि एक यहाँ पर इसकी ऑथेंटिसिटी का पता लग जाएगा कि ये सच है या नहीं, ये सब चीज़ें डिवाइसेस। जबकि मैं उससे कई एक्सपेरिमेंट कर चुका था, लेकिन उस समय एक उस स्थिति में कि मैं दुखी भी हूँ, लेकिन मेरे को ये चीज़ का भी पता करना है कि मैं उनको बुला सकता हूँ या बात कर सकता हूँ। मैंने वो डॉक्टर भी हैं, फैमिली मेम्बर्स भी हैं, बच्चे भी हैं, उनके सामने वाइफ भी है मेरी सामने, एकदम सामने बैठी हुई थी। मैंने सॉफ्टवेयर उसको ऑन किया, उसकी आवाज़ को, और ये मीटर चालू किया। तो मैं उनको पापा जी बोलता था कि पापा जी, तो मैंने कहा पापा जी आ, सुन रहे हो मेरे को, आप हो आसपास में मेरे पापा जी? तो वो क्या एक थोड़े कड़क टाइप के थे और मतलब एक प्रिंसिपल से रिटायर्ड थे वो, तो उसमें आवाज़ आती, हाँ बोल क्या बात है, मतलब एक ये चीज़ को मैं बोल रहा हूँ वो बहुत फास्ट आई थी, हाँ बोल क्या बात है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा हाँ आपकी अकड़ अभी भी नहीं गई जाने के बाद भी, चलो मैं आप शांति से मुक्ति आप प्राप्त करो और कोई मेरे से गलती हो माफ़ करना, तो आप जाओ।
ओ,
उसके बाद मेरे को आज तक कभी ना ही कभी इस बोलते हैं कि सपने में दिखते हैं बुजुर्ग, ये कुछ भी कभी नहीं हुआ, कोई एक्सपीरियंस नहीं हुआ।
अच्छा। वो कभी नहीं हुआ। एक सर आप अ, Deevesh सर ब्लड वाला किस्सा बता रहे थे आपकी आपकी फैमिली में जो रखा है।
हाँ, वो तो बेसिकली मेरी फैमिली में जो पूर्वज मेरे बताते हैं आज से 100-200 साल पहले कि शराब भी हैं कुछ, और कुछ ऐसा है कि कोई प्रॉपर्टी है वो बिल्कुल खाली है, जैसे मान लो एक कोई फ्लैट है थ्री बी एच के का, वो बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है, हम उसमें एंट्री कर रहे हैं, पहला गृह प्रवेश कर रहे हैं, कुछ भी नहीं होना चाहिए अंदर।
हाँ।
अब हम उसके अंदर एक बार घूम के 5 मिनट घूम के आएंगे और 2 मिनट बाद, मतलब 5 मिनट बाद हम चेक करेंगे हमारी बॉडी पे कहीं ना कहीं ब्लड हमको स्पॉट होता है उसके अंदर,
कपड़े पे आपके या कहाँ पे?
हमारी बॉडी पे कहीं भी, मतलब हाथ उंगली कट जाएगी, पैर पे लग जाएगी अपने आप।
अपने आप?
तो ये कब होता है आप?
ये कोई भी जैसे प्रॉपर्टी हम नहीं परचेज करते, होता ही होता है ये।
तब होता ही होता है।
ये एक नहीं मैंने दसों बार देखा।
अच्छा।
तो ये आपके क्या मतलब कुछ पीछे इसके हिस्ट्री है क्या है?
हाँ, इसकी हिस्ट्री और भी है, एक हिस्ट्री है इसकी, मैं जितना मैंने सुना है पूर्वजों से, जो एक होते हैं जिसे कोई भी इंसान होता है, उस जो पूर्वज उसके होते हैं जागे होते होते उसके ना, तो पूरी बहियाँ लिख के चलते हैं कहाँ से पैदा हुए, इसके पूर्वज कौन थे, जैसे आर्यास थे या कौन से।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो ऐसे मैंने एक बार सुना था कि जो हमारे पहले पूर्वज थे, वो एक राजस्थान में एक जगह है, वहाँ के, वहाँ से उत्पन्न हुए थे, और उनकी मतलब वो 2-4 भाई थे और एक उनकी बहन थी। तो वो उस ज़माने में मतलब ये तांत्रिकपना तो बहुत बड़ा पहल चलता था कई साल पहले। तो उन्होंने पूजा पाठ करके एक माता को प्रसन्न किया और उनको बलि चाहिए थी खजाने के लिए। जो खजाना हमारे राजस्थान में बहुत जगह मिलता है और वो जो गड़ा हुआ खजाना है वो बलि मांग के और खजाना लूटा जाता है। आज के टाइम में भी ऐसा होता है, कोई भी गड़ा हुआ खजाना आप ढूँढने जाओगे तो ये कोई तांत्रिक भी जाता है तो उसके ऊपर कुछ ना कुछ वो चढ़ाता है, वरना वो सांप उसको डस के मार देता है। बहुत सारी इंसिडेंट होते हैं, ये रियलिटी में होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा उनके साथ हुआ, उन्होंने उन्होंने बलि मांगी तो उनके साथ उनके जीजा जी उस समय उन मतलब उनके बहन के भाई उनके साथ, वो पति उनके साथ में गए हुए थे। तो उन्होंने अपने जीजा को वहाँ पर कत्ल करके और उसकी बलि वहाँ पर चढ़ाई। माता ने प्रसन्न होकर उनको पूरा धन जो गड़ा हुआ था वो दे दिया। अब ये सब घर आ गए। अब जब जो घर आने का डिस्टेंस था उस बीच में जो उनके जो हस्बैंड थे जिनकी डेथ हो गई थी, वो ऑलरेडी उसकी स्पिरिट आके उसको बोलती है कि तुम्हारे भाइयों ने तो मेरे को मार दिया, मैं जाता हूँ, तुम अपना ध्यान रखना।
मार दिया।
हाँ।
तो जब जाके जब वो घर पे आए तो उसने पूछा कि तुम्हारे जीजा जी कहाँ पर हैं? तो उसके नहीं वो पीछे आ रहे हैं अभी थोड़ी देर में। इसके वो नहीं आएँगे, मेरे पास आके चले गए हैं, तुम लोगों ने मेरे पति का कत्ल कर दिया है या मार दिया है और अब मैं श्राप देती हूँ कि तुम लोग कभी मतलब एक जगह नहीं रहोगे, अलग अलग जगह रहोगे, धन पान सब कुछ रहेगा लेकिन तुम लोग कभी बस नहीं पाओगे या एक जगह जगह बदलते रहोगे।
जगह बदलते रहो।
तो वो चीज़ वो चलती आ रही है पूर्वजों के टाइम से।
आपके साथ होता है।
हाँ, जैसे कि मेरे जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे, उनके जो फादर साहब थे वो अरब की तरफ से आए थे। मतलब उस टाइम में जितने भी आप ये पुराने एयरपोर्ट्स देख रहे हैं ना, कंधार का एयरपोर्ट है, पाकिस्तान का सफदरजंग का है, तो वो जिन्होंने बनाया था वो हमारे पूर्वज थे। उसके अलावा जो एशिया का सबसे बड़ा राजघराना जयपुर का है, पूरे एशिया का उस ज़माने में भी था और आज भी बहुत पैसे वाला था। तो इनके किले बन रहे थे अरब की तरफ, कंधार और उस तरफ। वो पूरा जैसे आज के टाइम के आप एक तरह से आर्किटेक्ट मान लो, उनको उस समय हम
वकार सर, आपके साथ एक खुद के साथ आपने एक ओपन चैलेंज दिया था जो अभी आप हमें ऑफ कैमरा बता रहे थे। मैं चाह रहा था कि हम जाते जाते एक बार वो चीज़ भी हम ऑडियंस को बताएं, कवर करें वो चीज़ कि क्या हुआ था, पूरा इंसिडेंट आप एक बार बताओ।
ब्लैक मैजिक के अराउंड था वो जो आपने।
ब्लैक, देखिए ब्लैक मैजिक सबसे पहले बताता हूँ कि ये ना ब्लैक मैजिक दो फाड़ में बटा हुआ है। एक तो मानने वाले हैं और साइंस कहता है ना ए बेकार है ये सब चीज़। मैं कहता हूँ हाँ होती है ब्लैक मैजिक, एग्जिस्ट करती है ब्लैक मैजिक।
और ये वैसे लोग इसके लिए एक तरीके से वल्नरेबल होते हैं जो मेंटली वीक है, जिनका ऑरा वीक है, या उनकी लॉन्ग कभी हिस्ट्री रही है ज़्यादा नशे वशे की, लंबी हिस्ट्री या किसी भी तरह का, ये लोग थोड़े होते हैं, ऑरा वीक है।
ऑरा वीक है।
तो अब मैं भी बोल देता हूँ उसको ऑफ कैमरा क्यों मैं बोल देता हूँ, गौरव मेरा दोस्त क्या बोले भाई भी था मेरा वो। तो लोग अनाप शनाप बातें चला रहे थे कि भानगढ़ की भूतों ने मार दिया, और मतलब गिद्ध लोग थे जिन्होंने किताब लिखी थी भानगढ़ के ऊपर। अब तो ऐसी बात है जो कैलकाटा में भानगढ़ के ऊपर किताब पढ़ के डर रहा है वो आज तक भानगढ़ कभी गया नहीं, वो डरेगा ही।
हम्म।
वो लोग खुशी भी मना रहे थे कि चलो, क्योंकि गौरव ने उनके बुक पर की इमेज पे डेंट मार दिया था पूरी तरीके से कि यहाँ कुछ नहीं है। तो चिढ़ करके मैंने एक दिन सोशल मीडिया पे चैलेंज कर दिया था कि अगर किसी में दम है तो मेरे ऊपर ब्लैक मैजिक करके दिखाए, ढाई से तीन लाख रुपए का मैं इनाम दूंगा। चेक भी दिखाया था मैंने कंपनी का अपना। फिर कुछ दिनों के बाद अजीब अजीब से केसेस होने लगे थे। दरवाज़ा एक, एक दिन अब मैं सोया हुआ था, पहले तो मेरा बदन भारी सा हुआ, उसके बाद कुछ सेकंड के बाद मैं उठ गया। फिर सामने जब देखा अंधेरा था, हल्की लाइट थी, एलईडी की लाइट शायद चार्जर या किसी से जल रही थी। दरवाज़ा किचन का जो स्लाइडिंग डोर है अपने आप बड़े ज़ोर से खुला, और मेरे साथ उस वक्त एक वो था, किटन था मेरा, तीन चार महीने का था। वो भी देखा और वो बिहेव ऐसा, वो डर गया बिल्कुल, बिहेव मतलब अजीब सा बिहेव करने लगा, कंबल के अंदर आने की कोशिश करने लगा। फिर मैं बाहर जाने के बाद मतलब रूम से बाहर निकला, अपनी बैल्कनी में आया, मैंने कहा कि सोया हुआ होता हो तो बहुत अपना पावर दिखाते हो, अगर दम है तो सामने आके करो। और ये सब मतलब ऐसे मैंने ऐसे एक वर्ड यूज़ किया था, मैंने कहा ये सब चिंदी चोरी है, कोई सोया हुआ है तो उसके ऊपर चढ़ जाओ, उसका बदन भारी कर दो, कुछ सामान हिला दो। फिर मैंने बोला अगर दम है तो सामने आओ। होता क्या है कि जब आप ऐसे फोर्सेस को रिपेल कर देते हैं तो ये चीज़ आपके काम, आप पे काम नहीं करती है ये, और ये फिर बाउंस बैक हो जाती है या किसी और को अपना शिकार ढूंढती है। गाड़ी पर आप अगर बहुत ज़ोर से मारते हो कैनवस बॉल गाड़ी के शीशे पे, मान लो आपको थ्रो करने की कैपेसिटी बड़ी तगड़ी है, आप शीशा तोड़ के घुस जाओगे, लेकिन अगर आपकी तगड़ी नहीं है तो बॉल उसी तरीके से आपको वापस आके हिट करेगा। तो आप ये समझ लो कि एक तरीके से गाड़ी का जो शीशा है, विंडो स्क्रीन है, वो आपका ऑरा है। ऑरा ठीक करने के बहुत से तरीके हैं, बहुत से स्पिरिचुअल तरीके हैं।
कैसे कुछ बताओ आप ऑरा स्ट्रांग करने।
देखिए कुछ ऐसे साउंड्स वगैरह होते हैं, एक तो थोड़ा सा लाइफस्टाइल, लाइफस्टाइल में मैं वो तो सभी जानता है कि हाँ मतलब एक तरीके से पॉजिटिव लोगों के साथ रहो। दूसरी चीज़ है साउंड, जो मैं कह रहा था कुछ इस तरह का साउंड, चार सौ पचास हर्ट्ज़ के आसपास इस तरह के जितने भी ऑरा हीलिंग साउंड्स हैं, 450 मेगा हर्ट्ज़ के आसपास, सॉरी 450 हर्ट्ज़। और ये बहुत ज़्यादा क्लोज रिजेंबल करता है जो हिंदुइज्म में ओम चैंट करते हैं। जो लोग बहुत लंबे समय तक बोल सकते हैं, बहुत कम लोगों को मैंने देखा है बोलते तो हैं ओम, लेकिन जो जेन्युइनली कुछ लोगों को देखा है बहुत लंबे समय तक खींच लेते हैं, उनका थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाता है। दूसरी चीज़ें ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी हो जाती है, तो आपको ज़्यादातर साउंड मिलेंगे। और ये वाकई में आपको एक तरीके से मेंटल मतलब एक सुकून देता है। इंसान नेगेटिव कब होता है? आप देखिए कोई सुबह से शाम तक सोशल मीडिया में सिर्फ कोई मतलब हेट वाले पोस्ट देख रहा है, उसका माइंड भी वैसा हो जाएगा। तो तरीके बहुत है। दूसरी चीज़ है कि आप स्पिरिचुअल लाइफ पे ज़्यादा बिलीव करते हो कि साइंस पे ज़्यादा बिलीव करते हो, काम दोनों चीज़ करती है।
और
अच्छा एक आपने क्वेश्चन पूछा था अभी कि जो स्पिरिट्स हैं उन्होंने देखा है या नहीं ना भगवान को या कोई भी उसको। अभी थोड़ी देर पहले एक इस पे बात टॉपिक चल रहा था।
जी कि स्पिरिट्स की जो लाइफ है वो कहाँ होती है?
वो कहाँ होती है? तो उस पर मैं एक किस्सा एक याद आया अभी हमको जब हमने 2019 में ये यमुना घाट पे एक्सपेरिमेंट किया था तो उस समय हमने पूछा था स्पिरिट से कि आप लोगों के साथ मतलब आप इस ये जो पॉजिटिव स्पिरिट्स हैं या और नेगेटिव स्पिरिट भी आपके लोगों के साथ हैं या नहीं तो उनका इसमें हाँ और ना में उत्तर उनसे हमको पूछना था तो उनका जवाब था हाँ कि हमारे साथ साथ नेगेटिव स्पिरिट भी हमारे यहाँ पर आसपास में है। और हमने जैसे मैंने उनसे पूछा कि आपने कभी भगवान अल्लाह जीसस या गुरु गुरु नानक जी किसी को भी जो भगवान हम मानते हैं इसको उनको देखा है क्या? तो उनका उसमें जवाब हाँ आया था कि वो लोग भी एक जब आत्मा शरीर से निकल जाती है तो वो ईश्वर का उनको एक्सपीरियंस करती हैं वो और जो नहीं कर पाते मतलब जो अटक जाते हैं इस संसार में वो वहाँ पर जैसे हम जैसे नॉर्मल ज़िंदगी जीते हैं ऐसी वो नॉर्मल अपनी भूतिया दुनिया में ज़िंदगी जीते हैं। ये चीज़ हमारी खुद की पूछी हुई है।
ऑल राइट सर मज़ा आ गया आप दोनों से बात करके। कितनी ज़्यादा गहरी भूतिया बातें यहाँ पर हुई और भूत मतलब नॉर्मली लोग यहाँ पर एक्सपीरियंस शेयर करते हैं बट सर जिस तरीके से आपने साइंटिफिक रीजंस और लॉजिक के साथ चीज़ें एक्सप्लेन करी जिस तरीके से हमने डिवाइसेस भी यहाँ पर एक्सप्लोर करे बहुत ही यूनिक और मज़ेदार पॉडकास्ट था। I am sure audience को भी एक नया नया और मज़ेदार एक्सपीरियंस मिला होगा। तो मैं ऑडियंस को कह दूँ अगर आपको ऐसे और पॉडकास्ट देखने हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। सर ने जिन वीडियोस की बात करी इनके चैनल पे अवेलेबल है, उसका गोल बटन यहाँ स्क्रीन पर आ रहा है। आप इनका चैनल चेकआउट कर सकते हैं, इनकी सारी पुरानी वीडियोस भी चेकआउट कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं बता दूँ जो कपड़े हमने पहने हैं ये है हमारी मर्चेंडाइज भूतों से डर नहीं लगता, इंसान से लगता है। ये भाई ने सिनर पहनी है।
भाई चेकआउट करिए हमारे सारे डिज़ाइन हमारी वेबसाइट पे realhitstore.com, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, और जाकर खरीदें। और भाई बहुत ही जल्द ना एक डिस्काउंट भी चलने वाला है हमारी वेबसाइट पे।
डिस्क्रिप्शन में उसका कूपन कोड डाला हुआ है हमने, जाओ जाके उसको अवेल करो, डिस्काउंट लो।
और अगर आप पॉडकास्ट करना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो उसका उसके लिए भी हमारे पास हमारा कोर्स है, वो भी बहुत ही कम प्राइस में अवेलेबल है, वो भी आप उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर आप परचेज कर सकते हो और पॉडकास्ट स्टार्ट कर सकते हो।
और मिलेंगे आपसे ऐसे ही मज़ेदार पॉडकास्ट के साथ। Sir thank you so much.
Thank you so much for inviting us.
मिलेंगे आपसे नए एपिसोड के साथ। Till then bye bye, take care, जय बजरंगबली।
जय बजरंग बली।
जय बजरंगबली।